Welcome friend, Yukti IAS की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 5 अक्टूबर है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए PT, Mains और इंटरव्यू और इन कौन-कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है, आज हम उस पर चर्चा परिचर्चा करेंगे ताकि यूपीएससी और जो स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम है उसके लिए आप लोगों के लिए उपयोगी हो सके। साथ ही साथ जो भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आप लोग देते हैं उसमें PT ओरिएंट चीज़ों को हम लोग कवर कर सकें। आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को, यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और जो हमारे पुराने लिसनर हैं, व्यूअर हैं, नए लिसनर व्यूअर हैं, चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए। व्हाट्सएप शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप स्टेटस लगा सकते हैं, हमें प्रमोट कर सकते हैं। साथ ही साथ जितने भी सर्कुलेट ग्रुप हैं वहाँ भी हमें शेयर कर सकते हैं। और कमेंट ज़रूर कीजिए, हालांकि कुछ कमेंट अभी नहीं आ रहा है, हाँ, हो सकता है पूजा की वजह से आप लोग बिजी चल रहे होंगे, पर कमेंट ज़रूर कीजिए। यह इंटरनल मोटिवेशन के साथ साथ और भी अभ्यर्थियों को आकर्षित करता है। क्या किस रूप से Yukti IAS दैनिक न्यूज़ एनालिसिस कर रहा है, उससे कमेंट सेक्शन में देखकर ही और भी अभ्यर्थी इससे जुड़ते हैं। तो जित कमेंट का स्तर जिस रूप से रहता है कमेंट सेक्शन में, प्रासंगिकता उतनी ही बढ़ती जाती है। तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ टू वे कम्युनिकेशन स्थापित ज़रूर कीजिए ताकि चीज़ों को समझा जा सके। तो इसलिए कमेंट आप लोग करना ना भूलें। देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन बॉक्स में बहुत से लिंक दिए रहते हैं, जैसे yukti IAS का ऐप का लिंक होगा तो आप लोग विजिट करके yukti IAS को डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पर, नहीं तो गूगल प्ले स्टोर से जाकर आप yukti IAS को डाउनलोड कर सकते हैं। Dainik Jagran News Analysis का जो की पॉइंट है आप लोग को ऐप पर ही केवल अवेलेबल होगा, इसलिए सभी लोग जो भी दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस राष्ट्रीय संस्करण का को फॉलोअप करते हैं, की पॉइंट प्राप्त करने के लिए आप ज़रूर उसे yukti IAS का ऐप डाउनलोड करके वहां से प्राप्त कर लीजिए। चलिए आगे, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल आप लोगों को अवेलेबल कराया गया है, जिसमें आपको दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस के ये अंडरलाइन जो पेपर होता है वहाँ पर सेंड किया जाता है, तो आप लोग उसे भी आप लोग फॉलोअप कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। बहुत से चीज़ें वहाँ पर आप लोग को दिया जाए, पिक्चर स्लाइड शेयर किया जाए। जैसे कल ही आप लोगों को नोबेल पुरस्कार के संदर्भ में वहाँ पर पिक्चर स्लाइड कुछ चीज़ें लिख के दी गई थी जो आज पेपर में छपा है। तो चीज़ें एक्टिव मोड में वर्क करने के लिए, एक्टिव मोड में रहने के लिए टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
देखिए, आज के न्यूज़पेपर में आप लोग के लिए पहले जो न्यूज़ कवर किया गया उसी का आगे का न्यूज़ कवर अप किया गया है। उसमें कुछ पॉइंट, की पॉइंट पहले वाले जो आप लोग दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस का की पॉइंट बनाया है उसमें केवल आप लोग को ऐड करना है आज का जो पॉइंट आउट जो आएगा उसमें। आप 2 अगस्त और 2 अगस्त और 10 अगस्त के न्यूज़ को देख लीजिएगा। जो भी अभ्यर्थी देखे होंगे, की नोट्स बनाए होंगे, वो ज़रूर समझ रहे होंगे। जो अभी नए अभ्यर्थी जुड़ रहे हैं, आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर देखिएगा दस, 2 अगस्त और 10 अगस्त का न्यूज़ को, वहाँ पर आपको चुनाव सुधार, चुन, चुनाव सुधार और मुफ्त की रेवड़ियों के संदर्भ में चर्चा की गई है। वहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी, क्या चीज़ें वहाँ पर डिस्कस की गई है। देखिए, टॉपिक बार-बार एक ही टॉपिक बार-बार रिपीट होता है तो उसका जो मेन पॉइंट है, मेन जो डायग्राम है वो बार-बार रिपीट चर्चा नहीं किया जाता है न्यूज़ एनालिसिस में। नहीं तो होगा क्या, आप लोग सभी लोग जानते हैं कि लेंथ बढ़ जाता है वीडियो का और जो महत्वपूर्ण जो आज जो इससे पहले कभी चर्चा नहीं हुआ वो टॉपिक कहीं ना कहीं छूट जाता है। तो इसलिए आप लोग भी हमें कोऑपरेट कीजिए। 10 से 2 अगस्त का वीडियो आप लोग जाके देख लीजिएगा और देखिए जो मामला है उसमें निर्वाचन आयोग ने क्या कहा है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये आप लोग बस की पॉइंट को ऐड कर लीजिएगा। देखिए, चुनावी रेडियो के बहस चल रही है, सुप्रीम कोर्ट में भी मामला गया हुआ है। उससे पहले देखिए, निर्वाचन आयोग ने मंगलवार को कहा कि राजनीतिक दल जनता को बताए कि चुनाव के दौरान किए गए वादे कैसे पूरे करेंगे। अब चुनाव आयोग ने ही सभी राजनीतिक पार्टियों से एक लेटर लिखा है, उसमें यह जवाब मांगा है कि आप बताइए कि जनता को आप कैसे बताएंगे कि आपने जो चुनावी घोषणा कर रहे हैं उसकी पूर्ति आप कैसे करेंगे। तो यह सबसे इम्पोर्टेंट है। और आप दस, दस अगस्त का न्यूज़ आप देखिएगा, मैंने यही बात उस दिन कही थी कि चुनाव तीन विकल्प इस मामले में आता है। एक विकल्प है सुप्रीम कोर्ट आपको इस पर कुछ दिशा निर्देश देगी, दूसरा है कि आचार संहिता के संदर्भ में कुछ बात होगी, उसमें सुधार करने की बात है, या तीसरे स्तर पर राजनीति अपने में स्वयं सुधार कर ले, अर्थात इस प्रकार के चुनावी घोषणाएं जो की जा रही है उस पर कुछ कंट्रोल लगे, उस पर कुछ नपी तभी बा, बातों को रखकर आगे घोषणाएं की जाए। ये तीन ही सुधार, तीन ही विकल्प इस मामले में देखने को मिलता था, जिसमें दो विकल्प आपको यहाँ पर प्रूव्ड हो गया, जिसमें अभी सर्वोच्च न्यायालय की बात चल रही है, वहाँ पे कुछ सुझाव आएंगे। और देखिए, जो निर्वाचन आयोग आचार संहिता की जो बात मैंने कहा था वो बात यहाँ पर सिद्ध हुआ। यही देखिए, समझिए कि जब न्यूज़ को रेगुलर आप देखते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, तो उसके भविष्य में जो चीज़ें होने वाली, घटित होने वाली है, उसका अनुमान आप पहले ही लगा लेते हैं, क्योंकि आप एक क्रमबद्ध रूप से किसी न्यूज़ को लगातार देख रहे हैं तो आपके पास आइडिया हो जाता है कि कोई संस्था कैसे काम करती है, कोई विभाग कैसे काम करता है, कोई मंत्रालय कैसे काम करता है, या कोई संस्था कैसे काम करती है। तो उसके फ्यूचर के जो एस्पेक्ट है वो भी आप स्पष्ट कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इसलिए मैं वो बात उस दिन बोला था कि विकल्प यही होंगे। तो चुनाव निर्वाचन आयोग जो है, चुनाव सुधार है, चुनाव जो आयोग जो है वो अब लेटर लिखा है सभी राजनीतिक पार्टियों को, जवाब मांगा है इसके संदर्भ में। अब देखिए नेक्स्ट है, निर्वाचन आयोग ने सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय दलों को लिखे पत्र में 19 अक्टूबर तक प्रस्ताव पर अपने विचार प्रस्तुत करने के लिए कहा है। जो प्रस्ताव इस इन्होंने दिया है तो उन्होंने डेडलाइन 19 अगस्त अक्टूबर तक का दिया है। तो समझ लीजिए आज 5 अक्टूबर मात्र 13 दिन का समय इनके पास बचा हुआ है कि आप इसके बारे में कुछ बात बताइए कि जो, जो चुनावी घोषणाएं अंधाधुंध की जाती है कि हम ट्रेन दे देंगे, हम हवाई जहाज़ दे देंगे, हम सड़क बना देंगे, यानी सड़क कहने का मतलब है हेमा मालिनी तरह की सड़कें जो होती हैं, हम ये कर देंगे, हम वो लैपटॉप दे देंगे, हम वो दे देंगे, बहुत सी घोषणा है जिसकी कोई सीमा नहीं है। शब्द सीमा तो छोड़ ही दीजिए, कोई अनंत सीमा भी इसके नहीं, अनंत से भी बाहर जाके बातें की जाती है। क्योंकि आप पंजाब के मामले में देख सकते हैं बहुत से राज्य ऐसे जिनका वित्तीय स्थिति मैंने कितनी आंकड़ाएँ दी हैं जो 20% अपने कुल जीएसडीपी से अधिक घोषणाएँ नहीं कर सकते हैं, तो इस आंकड़े से कहीं अधिक लोग पहुंच गए हैं। तो फिर भी लोग हाल ही में देखिए पेंशन, पुरानी पेंशन योजना को लागू करने की बात कर रहा था, तो देखिए वहाँ पर 31 लाख करोड़ का अतिरिक्त बोझ केंद्र सरकार पर पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें नहीं समझते राजनीतिक पार्टियां अपनी चुनावी घोषणाओं के संदर्भ में मतदाताओं को लुभाने के क्रम में वो केवल घोषणा कर देते हैं। उससे दो चीज़ें आपको उभर कर सामने, एक तो साख खराब होता है, साख खराब खराब होता है। अगर मान लीजिए बहुत से लोग कृषि ऋण माफ की बात करते हैं, ठीक ना, कृषि ऋण की बात चुनाव से पहले बोलते हैं हम कृषि ऋण को माफ़ कर देंगे विगत एक से दो सप्ताह में, पहला कैबिनेट मंत्रालय में बैठक होगी और हमने कृषि ऋण माफ़ कर देंगे। यह चुनाव से पहले बोला जाता है, पर चुनाव के बाद जीत के जब पार्टियां आती हैं तो एक से दो सप्ते तीन सप्ते बाद होता क्या है, क्या आपको उस पर बार्गेनिंग करना शुरू हो जाता है। ऐसा नहीं होगा तो पैकेज में आपको कुछ सहूलियत दिया जाएगा, वित्तीय स्थिति सही नहीं है। तो इससे होता क्या, मतदाताओं में साख की कमी हो जाती है उन राजनीतिक पार्टियों में, तो लोकतंत्र से भी विश्वास कम होता है। यह ध्यान रखने वाली। जैसे बिहार का ही संदर्भ लेके हम चलते हैं, चुनावी घोषणा में किसी पार्टी विशेष ने यह बात की 10 लाख सरकारी नौकरियों को दिया जाएगा, ठीक ना, यह चीज़ें आप समझिएगा, मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर बात कर रहा हूँ। बताइए, चुनावी घोषणा के संदर्भ में जब ये बात कर दी गई है या किसी राजनीतिक पार्टी जो केंद्र में है उसने भी कुछ करोड़ रोजगार रोजगार की बात की थी, अब मान लीजिए वो रोज़गार नहीं दे पाती है, सरकारी जॉब नहीं दे पाती है, तो क्या मतदाताओं के प्रति उनके उनकी राजनीतिक संगठन के प्रति अविश्वास उत्पन्न नहीं होगा? यह असंभावी है, उस उत्पन्न होगा। इससे लोकतंत्र की बुनियाद है ना थोड़ा सा कमज़ोर होता है। यही सबसे बड़ी समस्या है और इस पर सभी राजनीतिक दलों को सोचने की ज़रूरत है कि हम जो चुनावी रेवड़ियाँ देते हैं वो क्या उसकी यथा स्थिति है, उसकी युक्ति युक्त प्रबंधन कैसे किया जाएगा और उसका परिणाम क्या होगा, भविष्य का परिणाम क्या होगा। अगर मान लीजिए दिल्ली में आपको मुफ्त बिजली दी जा रही है, सभी व्यक्तियों को मुफ्त बिजली दी जा रही है यूनिट, आप बताइए इससे कितना राजस्व नुकसान हो रहा होगा। आप अब सभी व्यक्ति विशेष को मिल रहा है मुफ्त बिजली तो कोई लेने से मना नहीं कर रहा है, पर अंततः देखा जाए तो ये बिजली का नुकसान जो है, राजस्व नुकसान, वो भर, भर्ती कहाँ से होगा? वो अन्य साधनों से भर्ती किया जाएगा। अब दिल्ली सरकार ने घोषणा कर दिया है तो उसे तो देना है, दे भी रही है, तो उस इस राजस्व की भरपाई अन्य मदों से की जाएगी। अन्य मद में बहुत सी चीज़ आ सकते हैं, तो आप देखते होंगे इसका साइड इफेक्ट भी देखने को मिल रहा है। और लोग जो सक्षम हैं, मैं बिल्कुल इस बात का सहमत नहीं हूँ कि लोगों को, संपूर्ण लोगों को मुफ्त की सुविधाएँ दी जाए। मैं यह मानता हूँ जो लोग सक्षम है उसे पे करना चाहिए, पेबल होना चाहिए। अब यह कभी नहीं आधार हो सकता है कि सभी व्यक्तियों को मुफ्त, मान लीजिए जिसका इनकम पचास हज़ार रुपया मंथली है, वो क्यों कोई मुफ्त सेवाएं लेने का हकदार होगा, इस, इसे क्यों दिया जाए? पर दिल्ली में ये की जा रही है। तो यह समझ, मैं जिस रूम फ्लैट में रहता था उस, उस फ्लैट में आप समझिए, उस फ्लैट में आपको रूम था लगभग 101 रूम के आसपास रूम था, पाँच फ्लैट सात फ्लैट के आसपास सात फ्लैट थे टोटल। उसको भी ऋण माफ़ी हो रहा था। तो सोच के देखिए कैसे वो, और वो मैनेजमेंट किए हुए था, अलग अलग रूम सिस्टम में अलग अलग कनेक्शन लिए हुए था। तो देखिए चोर को चौरासी बुद्धि है, इसमें यह चीज़ समझने की ज़रूरत है सभी संस्थाओं को, सभी विभागों को। इसलिए चुनावी रेवड़ियों को समझकर, समझकर सिस्टम में उपयोग करना चाहिए। तो इसके संदर्भ में यह चुनाव आयोग के द्वारा बहुत ही इम्पोर्टेंट लेख पत्र लिखा गया है और इस पर जवाब मांगा गया निर्धारित समय के लिए। तो 19 अक्टूबर तक हम लोग वेट करेंगे। इस पर सभी राजनीतिक पार्टियां, महत्वपूर्ण जो राष्ट्रीय पार्टी हैं और राज्य स्तरीय पार्टी, उसके जवाब क्या आता है उस पर हम लोग वेट करते हैं, बात करेंगे उसके बाद। देखिए साथ ही में पीएम मोदी जो हैं वो भी इसके संदर्भ में चिंता व्यक्त किए हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तभी से यह वाद विवाद का कारण हो गया, राजनीतिक गलियारों में गर्म मामला हो गया है। चीज़ें देखिए, यही सब चीज़ें आप लोगों को समझने की ज़रूरत है।
कोई व्यक्ति विशेष सुधार करना भी चाहता है तो उसके पीछे पूरा सिस्टम काम करने लगता है। अब इसके विरोध में पक्ष विपक्ष दोनों बात होगी, इनकी प्रासंगिकता को नहीं समझेगा लोग कोई, पर इसके पक्ष विपक्ष में तर्क वितर्क किए जाएंगे कि बहुत सी चीज़ें हैं उभर कर सामने है, जिस पर मैंने 2 अगस्त और द-, 10 अगस्त दोनों दिन चर्चा किया, तो उस न्यूज़ को आप लोग ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए की पॉइंट आपको करके या दे दिया है दैनिक जागरण। दैनिक जागरण की यही खूबी है कि कुछ की पॉइंट करके आपको दे देता है और इसे ही आप लोग राइट डाउन कर लीजिएगा। जैसे चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों को लिखी है चिट्ठी, चिट्ठी का मर्म, मर्म क्या है, उसका सारांश क्या है, यही है। कहा वित्तीय स्थिरता पर ऐसे वादों के दूरगामी परिणाम होंगे, उस पर कुछ बातें सुन मांगी है, उस पर राय स्पष्ट करने के आयोग ने आचार संहिता में संशोधन का भी दिया है प्रस्ताव। क्या आचार संहिता में आचार जो संहिता लागू है वो क्या उसमें कुछ सुधार करने की आवश्यकता है, राजनीतिक दलों से ऐसा सुझाव मांगा है। साथ ही साथ वित्तीय व्यवहारिकता पर वोटरों को सही जानकारी देने को कहा है। वित्तीय व्यवहारिकता क्या है, राज किसी राज्य विशेष का, देश का क्या है वित्तीय विशेष व्यवहारिकता, उसके आधार पर चुनावी रेवड़ियाँ क्या उचित है, बैठती है या नहीं, इसके संदर्भ में कुछ बातें आपको चुनाव आयोग ने स्पष्ट की है। तो आप लोग इस चीज़ को समझिएगा कि आने वाले एग्जाम जो 23 का मेंस होगा और PT जो होने वाला है 23 का, बीपीएससी का मेंस होने वाला है, यूपी का मेंस चल रहा है अभी फ़िलहाल, तो उसमें तो अभी नहीं कर सकता हूँ मैं, पर उसके अतिरिक्त और भी मेंस होंगे बहुत से स्टेट का, तो उसमें ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। याद रखिएगा, चुनाव सुधार और उसमें आपको चुनावी रेवड़ियाँ, तो यह आप लोग अच्छे तरीके से इसे कवर कीजिएगा ताकि आपका एग्जाम में प्रश्न ना छूटे। चलिए एक न्यूज़ यहाँ है, तब मैं आपको टॉपिक जो PT मेंस इंटरव्यू ओरिएंट तीनों जगह काम करेगा उस पर हम लोग बात करेंगे। हालांकि यह भी न्यूज़ जो था वो PT मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट था, तीनों स्तर पर आपका काम करेगा, तो आप ये न्यूज़ को बेहतर तरीके से कर लीजिएगा। चलिए एक न्यूज़ यहाँ पर है, यूक्रेन संकट पर सैन्य समाधान संभव नहीं है, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा यह बात की गई है और यह कहीं ना कहीं बहुत हद तक सही भी है। हम जिस माहौल में जीना चाह रहे हैं, जिस आधुनिकता के युग में बढ़ना चाह रहे हैं, जिस सहयोगी प्रवृत्ति को बढ़ावा देना चाहते हैं, वहाँ पर इस प्रकार के सैन्य समाधान संभव क्या कहते हैं इस प्रकार से नहीं होना चाहिए, सैन्य उपयोगिता नहीं बढ़ी रहनी चाहिए, क्योंकि उससे होता क्या है कि मैंने एक ही चीज़ बताया था, देखिए यूक्रेन युद्ध हो रहा है, मैंने लास्ट वीडियो में भी आप लोग को बताया था, यूक्रेन युद्ध हो रहा है, रूस युद्ध हो रहा है, यूक्रेन रूस युद्ध, तो उसमें किसी प्रकार के पर्यावरणीय जो विचारधारा वाले लोग हैं कुछ नहीं बोल रहे हैं, मानववादी विचारधारा वाले लोग अभी फिलहाल कुछ कुछ बोले हैं, फिर भी एक तरफा बात बात कर रहे हैं। उसी प्रकार के ग्लोबल वार्मिंग का जो कॉन्सेप्ट लेकर आए जो संस्थाएं वो भी चुप है। इसी पर अन्य इसी प्रकार बस यूक्रेन और रूस की, रूस की ही बात नहीं हो रही, इसी प्रकार अफगानिस्तान अमेरिका का जो चल रहा था शक्ति प्रदर्शन अमेरिका का वहाँ पर, उसके संदर्भ में ही देख सकते हैं, या अन्य देशों में कहीं भी जाइए आप, अगर इस प्रकार की घटनाएँ हो रही है तो वहाँ पर ये सब मुद्दे गौण हो जाते हैं। पर इसका असर कहीं ना कहीं हम प्रकृति पर देखने को मिलता है, समझ सकते हैं। तो ज़रूरी यह है कि हमारी जो पृथ्वी है उसको उसको सुरक्षित करने के लिए सभी राष्ट्र अपनी जवाबदेहिता को तय करें। क्या यह संभव है? अगर वार्ता के टेबल पर ही कुछ चीज़ें संभव हो सके तो उसको पहले करना है, तभी जाके कुछ चीज़ें अतिशयोक्ति से बाहर, क्योंकि हम लोग दो विश्व युद्ध की मारक क्षमता झेल चुके हैं। दो विश्व युद्ध हम लोग झेल चुके हैं, उसकी पूरी विश्व संपदा उससे प्रभावित हुई थी। तो अगला ऐसा कुछ घटना नहीं बृहद पैमाने पर हो जाए ताकि विश्व ऐसी विषम परिस्थिति में पहुंच जाए जहां पर हम जो स्थितियां उन वर्षों में कायम कर रहे हैं वो फिर से वहीं जाकर ना पहुंच जाए। तो यह बहुत ज़रूरी है जवाबदेहिता तय करना। तो इसी संदर्भ में कुछ बातें हैं जो आप लोगों को समझने की ज़रूरत है। हालांकि प्रधानमंत्री इस संदर्भ में बात नहीं कर रहे हैं, पर कहीं ना कहीं उनकी इच्छा इसी संदर्भ में झलकती है, तो आप लोग को यह सम, समझने की ज़रूरत है। देखिए यहाँ पर बात की गई है कि भारत का यह रुख मजबूत रखा गया है कि मौजूदा संकट सैन्य समाधान नहीं हो सकता। हाल ही में यूक्रेन के कई हिस्सों में रूस की सेना पीछे हटने की सूचनाओं को देखते हुए भारत का यह बयान काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब भारत शांति स्थापित करने में हर संभव मदद करे करने को तैयार है। और देखिए शंघाई सहयोग संगठन की बैठक जब हुई थी गत इसी माह में, लास्ट माह में हुई थी, तो आपको देखिए वहाँ पर क्या हुआ था, जो राष्ट्रपति हैं रूस के, उनकी बैठक भारत के प्रधानमंत्री की हुई थी और वहाँ उस बैठक में पुतिन को दो टूक शब्दों में भारत यह कहा था कि यह यु, युग युद्ध का नहीं है। साफ शब्दों में यह बात की गई थी कि यह युग आपको युद्ध का नहीं है बल्कि बल्कि कुछ और ही चीज़ों का है, तो उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। जलवायु परिवर्तन की समस्या है और भूखमरी की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, या नस्लवाद भेदवाद की समस्या को समाप्त करने की ज़रूरत है। इन सब चीज़ बाय डाय जो डायग्राम चल रहे हैं विश्व में उसके समाधान के युग है, ना कि आप युद्ध को लेकर सभी देशों को उसमें संगठित कर ले, उसमें आपको सभी देश एक दूसरे के बिहाफ में वर्क करने लगे और एक युद्ध, बड़े युद्ध को जन्म दे दे। तो इस प्रकार से देखिए मोदी के इस बयान पर अमेरिका, ब्रिटेन और दूसरे देशों ने काफ़ी समर्थन किया था इस बयान को लेकर। हालांकि चीज़ें स्पष्ट हुई थी उसके बाद, तो वेट एंड वॉच करना है क्या स्थिति उभर कर आता है, पर भारतीय रुख आप लोगों को पता होना चाहिए। और साथ ही साथ प्रधानमंत्री के द्वारा ये बात की गई थी कि सभी को यूएन चार्टर, अंतर्राष्ट्रीय कानून, संप्रभुता और दूसरे देशों की भौगोलिक अखंडता का पालन भी जरूरी करना है, वह यूक्रेन हो या रूस हो या कोई अन्य देश भी हो, तो सबको यह करना चाहिए और इसी यही मूल समा, समाधान है। देखिए बात यहाँ ये है ना, मैं अपना पर्सनल व्यू यह बता सकता हूँ जब किसी राष्ट्र में सर्वोच्च बनने की कल्पना होगी, समस्या यहीं उत्पन्न हो जाती है। वह अमेरिका का युग रहा हो, रूस का युग रहा हो, चीन का युग रहा हो, जापान का युग रहा हो, तो सभी में आप समान रूप से यह देखने को मिलेगा। इटली, जर्मनी, सभी का आप उदाहरण ले लीजिए। वो चाहते हैं कि हम सर्वोच्चता कायम कर सके, तो सर्वोच्चता कायम करने की स्थिति में अंतर्विरोध उत्पन्न होता है और दो राष्ट्रों, दो संबंधों के बीच तनाव उत्पन्न होता है, जहाँ पर आप ये सब चीज़ें उभर कर सामने देखती है। तो चीज़ें, और हम वर्ल्ड वाइड जब डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट जब यूज़ हो गया, वर्ल्ड वाइड कॉन्सेप्ट जब तक आ गया है, तो सभी एक दूसरे से समस्या समाधान करने का प्रयासरत न होकर अपने हितों की पूर्ति करते हैं, वही समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो ये चीज़ समझने की ज़रूरत है सभी राष्ट्रों को कि पृथ्वी का एक्चुअल जो पृथ्वी की समस्या क्या है, क्योंकि पृथ्वी बहुत बुरे वक्त में गुजर रही है। मैं यह मानता हूँ कि बहुत बुरे वक्त से गुजर रही है पृथ्वी, हमारा पृथ्वी, उस पर जन समुदाय बेहतर रूप से काम नहीं किया तो इसका परिणाम बहुत घातक होगा, जो किसी भी रूप से कोई विज्ञान उसे बचा नहीं सकेगा। जो मैं बात बोल रहा हूँ उस चीज़ को समझिएगा कि इतने बुरे वक्त से गुजर रहा है, इसका प्रकोप अगर झेला, प्रकोप आया, कोई भी इसका जन दंश जो है झेल नहीं पाएगा। क्योंकि छोटा सा समझ लीजिए, अगर बारिश तेज़ हो जाती है, बारिश किसी क्षेत्र में तेज़ हो जाती है, तो वहाँ पर भूखमरी बढ़ जाती है, बेरोज़गारी बढ़ जाती है, लोगों में मार काट, चोरी डकैती सभी चीज़ हो जाती है, व्यवस्थाएं अस्त त्रस्त हो जाए। वो भारत का उदाहरण हो या तो पाकिस्तान का हालिया जो बाढ़ आया उसका उदाहरण ले लीजिए, या अमेरिका में हाल ही में फ्लड जो यान तूफान आया वहाँ पर 45 लोगों की मौत हो गई हो। इस प्रकार का जो प्राकृतिक आपदाएँ आते हैं वहाँ पर मानवीय विज्ञान चुप हो जाता है, वहाँ पर अपना व्यवस्था दिखा देता है। इसलिए प्रकृति सभी देशों का सबसे इम्पोर्टेंट वर्क ये होना चाहिए, प्रकृति में संतुलन करिए, बाकी सभी समस्याओं का समाधान हम लोग निकाल सकते हैं। हम लोग एक टेबल पर जाके वार्तालाप कर सकते हैं। कुछ हित हमें अगर दूसरों को देना है, कुछ हित अपने हित किसी दूसरे को हम दे सकते हैं और उसका समाधान निकाल सकते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट है प्राकृतिक जो समस्याएँ वर्तमान में है उसका समाधान ढूंढना। तो सभी राष्ट्रों को मैं इच्छा करता हूँ सभी राष्ट्र इस रूप से काम करने का प्रयास करेंगे। अगर मेरी आवाज़ कहीं जा रही होगी तो ज़रूर इसका विकल्प ढूंढा जाए। वैसे मैंने आपको सभी जगह इस पर ट्वीट भी किया इन शब्दों को, जो आपको यूएनओ का ट्वीट किया मैंने या क्लाइमेट चेंज यूएनएसएफसी को ट्वीट किया, तो सभी चीज़ें देखिए। होता क्या है कि जब इस पर राय बनती है तो देश के जो संस्थाएं सोचने पर मजबूर होती हैं। तो आप लोग भी जब इस प्रकार की समस्या आए तो उस पर आप लोग अपना प्रतिक्रिया ज़रूर दें। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यूपीएससी के जीएस पेपर टू में यह टॉपिक काम करेगा, जिसमें आप लोगों को जम्मू कश्मीर पहाड़ियों में आरक्षण दिया जाएगा, कुछ अनुसूचित जनजातियों को दर्जा दिया जा रहा है। हाल ही में कुछ राज्यों में अनुसूचित जनजातियों को दर्जा अनुसूचित जातियों की श्रेणी में लाया गया है। तो देखिए ये चर्चा का विषय है, इससे प्रश्न पूछा जाएगा और बीपीएससी में इससे प्रश्न पूछा है, हालांकि इसके दूसरे सब पार्ट से प्रश्न पूछा है, पर पूछा इसी से था। आप इस टॉपिक को मैंने पहले भी कवर किया है, तो आप लोग सीरियस होकर जब चीज़ें नहीं देखते हैं तो एग्ज़ाम में प्रश्न ज़रूर छूटेंगे, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। जो भी मैं न्यूज़ एनालिसिस कर रहा हूँ वो केवल एग्ज़ाम ओरिएंट है, टू दी पॉइंट है। ध्यान रखिएगा, जो भी न्यूज़ चर्चा में है उसी को मैं कवर करता हूँ, जो एग्ज़ाम में आता है जिससे प्रश्न। मान लीजिए बहुत से ऐसे टॉपिक है जो एग्ज़ाम में कभी नहीं पूछा आज तक, जब से यूपीएससी की अपनी एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है, या पीसीएस स्तर पर बहुत से पीसीएस स्तर है जो अभी तक उस टॉपिक पर कभी प्रश्न ही नहीं पूछा, तो देखिएगा देखिएगा आप, मैं उस पर कभी चर्चा भी नहीं करता हूँ। अगर प्रश्न कभी उभर कर सामने आ भी जाते हैं तो मान लीजिए सौ में अगर एक प्रश्न छूट ही जाता है आपका तो उसमें क्या चला जाएगा, कुछ नहीं जाएगा। पर आपको लगभग पचास क्वेश्चन कवर हो जा रहा है तो आपका रिजल्ट ऐसे ही हो जा रहा है। यूपीएससी की मैं बात कर रहा हूँ, और पीसीएस के भी तो अलग ही तरीके से मैं बात बताता हूँ कि डायरेक्ट प्रश्न आपको वहाँ से मिलते हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिए, बस चीज़ें आपके एग्ज़ाम ओरिएंट है उस पर आप लोग को विशेष रूप से ध्यान देना है। चलिए बात करते हैं अब इस न्यूज़ पर। तो ये आप लोग पीसीएस स्तर पर जो भी आपको ये टॉपिक देखने को मिल रहा है, अनुसूचित जाति जनजातियों से संबंधित मामले मामले तो आप लोग उसको टैली कर लीजिएगा अपने पीसीएस के सिलेबस से और इस न्यूज़ को कवर कीजिएगा, इसका सब पार्ट मेन पार्ट सभी पर। तो देखिए कुछ बातें यहाँ बोला बोली गई है। तो कश्मीर की गुज्जर बकरवाल के साथ पहाड़ी समाज के लिए अनुसूचित जनजातियों का दर्जा देने का ऐलान किया गया, जिसमें जम्मू कश्मीर में आरक्षण के लिए देखिए गठित की गई थी जस्टिस शर्मा समिति। तो आप इस समिति को भी याद रखिएगा, पीसीएस के क्वेश्चन यहाँ क्रिएट किए जा सकते हैं, यूपीएससी में ऑप्शन दे के क्रिएट किया जा सकता है, तो आप लोग इसे ध्यान रखिएगा। तो शर्मा समिति ने गुज्जर बकरवाल और पहाड़ी भाषी समुदाय को आरक्षण देने की सिफारिश की गई है। उसी के संदर्भ में जो हमारे जो गृह मंत्री हैं उनके द्वारा ये बात की गई है जम्मू कश्मीर के जनसभाओं में। तो वो जनसभाओं में क्या-क्या चीज़ें हुई उस पर हम लोगों ने चर्चा करके जो एग्ज़ाम ओरिएंट है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो उनके द्वारा क्या-क्या बातें की गई, मूल मूल पॉइंट है, इसे हम लोग देखेंगे, उसके बाद हम लोग मेन पॉइंट पर चर्चा कर लेंगे। देखिए पहले लोकतंत्र का मतलब था सतासी विधायक, छः सांसद और तीन परिवार। यह बहुत हद तक जम्मू कश्मीर के मामले में सही भी है। जम्मू कश्मीर का लोकतंत्र का मतलब यही हुआ करता था जब से 370 की, तीन सौ सत्तर को जब से हटाया गया है, तब उससे पूर्व। अब बारी है पहाड़ी और गरीब जनता के लिए। तो आपको मेंस में यहाँ प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है, जब 370 आने के बाद, 370 के हट जाने के बाद क्या जम्मू कश्मीर में वास्तविक लोकतंत्र को बहाल किया जाने वाली प्रक्रिया के रूप में देखा जा सकता है? तो आप इसके संदर्भ में बेहतर रूप से आंसर दीजिएगा। यह प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है इस रूप से, तो आप इसे समझिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा कि पहले क्या होता था, किसी खास लोग सतासी विधायक वहाँ चुने जाते, छः सांसद, जो तीन परिवारों तक ही सीमित रहा था। अब है कांग्रेस शासनकाल में 2006-2013 के तक प्रदेश में लगभग सैंतालीस सौ छियासठ आतंकी घटनाएं हुए थे। अनुच्छेद 370 के बाद 2019 से अब तक केवल 721 घटना घटना हुई है आतंकवादी की। घटनाओं में कमी आई है पर घटना रुकी नहीं है, पर बहुत हद तक प्रतिशतता में कमी आई है, उपलब्धि हो सकती है सरकार की, पर इस प्रकार के जो आंकड़े हैं और भी कम होनी चाहिए, नगण्य मात्र होनी चाहिए। देखिए इस प्रकार को हम लोग जीरो शून्य नहीं कर सकते, यानी शून्य आतंकवादी घटना के स्तर पर नहीं जा सकते। ऐसी कोई सरकार नहीं है विश्व की, ऐसी कोई संस्था नहीं है जिसमें शून्य लेवल पर पर आपको या आतंकवादी घटनाओं को कंट्रोल कर सके, क्योंकि जो इस प्रकार की प्रवृत्ति के लोग होते हैं, आतंकवादी प्रवृत्ति के लोग, उसको कितना भी आप उसको कंट्रोल कर लीजिए, वो अपने इच्छा, अपने अपने जो उद्देश्य उसकी पूर्ति करने की इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम देते रहेंगे। बस हमारा विंग जो है मजबूत होना चाहिए। अगर हम इस विंग को मजबूत कर लें तो इन आतंकवादी घटनाओं को हम लोग रोक सकते हैं। तो सरकार इसके संदर्भ में भी आप लोगों को चीज़ों को समझने की ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पे इस सभा में बात की गई थी कि जम्मू कश्मीर 27 लाख परिवार को 5 लाख तक का स्वास्थ्य का पूरा खर्च सरकार उठा रही है। तो आप ध्यान रखिएगा, 5 लाख तक का स्वास्थ्य जो खर्च है 27 लाख परिवारों को मिल रहा है। अर्थात जो आपको प्रधानमंत्री स्वास्थ्य जो योजना आयुष्मान भारत योजना है उसके संदर्भ में बात की जा रही है। अनुच्छेद 370 हटाने के बाद पिछड़े दलित आदिवासी पहाड़ियों को उसका अधिकार मिला है। और बहुत से अधिकार मैंने इसके ऊपर पहले भी चर्चा किया है कि 370 के बाद कि आम जनता के संदर्भ में क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हुए हैं, उस पर मैंने पहले के वीडियो में चर्चा किया हूं, तो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि वहाँ के सफाई कर्मियों के पास कोई अधिकार नहीं था, अब उन्हें उनका हक मिल रहा है। जो सफाई कर्मी थे, जो जम्मू कश्मीर के गंदगी को साफ़ किया करते थे, जो इनको एक मानक अधिकार मिलना चाहिए, सम्मान मिलना चाहिए था, वो नहीं मिला हुआ था। पर 370 के बाद स्थितियाँ उभर कर सामने आई और इन्हें एक नागरिक के तौर पर उन्हें जाने जाने लगा और बेहतर तरीके से उनके मानवाधिकार को सुरक्षित किया गया। साथ ही साथ लखनपुर में टोल टैक्स लगता था, जो अब बंद कर दिया गया है। लखनपुर एक क्षेत्र था जहाँ पर टोल टैक्स अंतर्राष्ट्रीय टोल टैक्स के रूप में लिया जाता था। तो ये सब चीज़ें आप लोग को देखने की ज़रूरत है। चलिए मेन हम लोग बात करते हैं इसके मेन टॉपिक पर, अनुसूचित जनजाति और जातियों के संदर्भ में संबंधित मामले के संदर्भ में। <coughs> सॉरी, अभी भी तबीयत ठीक नहीं है, आवाज़ आप लोगों को भारी नज़र आ रही होगी, एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा। चलिए ये टॉपिक देखिए आप लोग को UPSC GS paper 2 में आप लोगों को कवर करेगा। तो आप यह अनुसूचित जातियों के संदर्भ में कुछ चीज़ें आप लोग समझ लीजिए जो आने वाले PT में, मेंस में और इंटरव्यू में बहुत हद तक काम देगा। तो किसी समुदाय को अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल करने की प्रक्रिया क्या होती है यह पहले समझिए। तो कैसे वो शामिल हो सकता है? तो जनजातियों के लिए एसटी की सूची में शामिल करने की प्रक्रिया संबंधित राज्यों की सिफारिश से शुरू होती है। अब डायरेक्ट सरकार, केंद्र सरकार नहीं कर सकती है, ध्यान रखिएगा। अगर आज उठी सुबह और केंद्र सरकार कैबिनेट मंत्री में बैठक बुलाती है और वो बोलती है कि अमुक एक्स व्यक्ति को, एक व्यक्ति को जो समूह है उसे हम अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में शामिल कर लेते हैं। ऐसा नहीं होता। जब तक राज्य सरकार सिफारिश नहीं करती इस मामले में केंद्र सरकार कुछ नहीं कर सकता है। जिसके बाद क्या होता है, जनजातीय मामलों के मंत्रालय को भेजा जाता है इस सिफारिश को, जो समीक्षा करता है, अनुमोदन के लिए भारत के महापंजीयक को पास प्रेषित करता है। तो एक चीज़ राज्य पहले होगा, राज्य के बाद कहाँ जाएगा, जनजातीय मामले जाएंगे। उसके बाद समीक्षा करने के बाद महापंजीयक जो रजिस्ट्रार होता है उसके पास जाता है, आंकड़े वहाँ मिलाए जाते हैं, उसके सारे चीज़ों को देखा जाता है। उसके बाद अंतिम निर्णय लेने के लिए कैबिनेट की को सूची भेजी जाती है। अगर मान लीजिए किसी राज्य ने, बिहार सरकार ने अनुसूचित जातियों के लिए 10 जातियों का एक श्रेणी सूची भेजता है, जब वो महापंजीयक के पास जाता है। अब महापंजीयक 10 में से 8 की सूची दे देता है कि हाँ इसे दे सकते हैं। अब यह सूची 8 दे देता है कि आप इस पर कैबिनेट को यह सूची भेज देता है। और उसके बाद इससे पहले क्या एक अनु-, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग जो बना हुआ उसको भी सिफारिश मंजूरी लेनी पड़ती इन महापंजीयक के बाद, ध्यान रखिएगा। तब जाके कैबिनेट प्रस्ताव में यह पारित होगा, क्या इस 8 को ही दे देना या इसमें भी कुछ संशोधन करना। मान लीजिए 8 को वो उचित समझिए तो 8 को ही दे देगा, टोटल, अ, श्रेणी में शामिल कर लेगा अनुसूचित जाति या जनजातियों की श्रेणी में। अब यहाँ पर 8 के बजाय उनको लगता है कि नहीं 6 को देना चाहिए, कुछ, आ, अपने उनके भी रिसोर्स होते हैं, ऐसा नहीं कि मन मुताबिक काम करता है लोग कि प्रधानमंत्री को इच्छा होगा तो किसी पार्टी को दे दें, किसी जाति को दे देंगे, या अमित शाह जी को मन होगा तो वो किसी और को दे देंगे, ऐसा नहीं होता। उनके भी रिसोर्स होते हैं, उनके भी सारे मैकेनिज्म होता है। उसके बाद यह निर्णय लेगा कि किनको किनको देना, उसके बाद ही यह डिसाइड होता है। अब चर्चा में रहने का 3 चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा।
पहला राज्य के पास जाएगा, दूसरा जो जन जनजातीय मामलों के जो मंत्रालय है उसको भेजा जाता है मंत्रालय के पास, उसके महापंजीयक के पास, महापंजीयक के बाद आएगा आपको जनजाति आयोग जो है राष्ट्रीय जनजाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग, उसके पास जाएगा, उसके बाद कैबिनेट के बाद जाएगा। तो आप स्तर देख लीजिए कैसे ये आता है। तो चार जगहों पर पहले इसकी सिफारिश होती है तो जाके कैबिनेट इस पर निर्णय लेता है और उसके बाद उसे अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के रूप में आपको सूचीबद्ध किया जाता है, जिस पर मोहर अंतिम रूप से राष्ट्रपति की ही लगी रहती है। तो ध्यान रखिएगा तो कैसे कैसे आप लोगों को स्टेप जाना रहता है। अब चर्चा का कारण क्या है, क्यों इतना चर्चा में रहा है, तो हाल ही में देखिए 15 सितंबर के आसपास का यही न्यूज़ ये है कि केंद्र सरकार ने कई राज्यों में लंबे समय से लंबित मांगों को पूरा करते हुए छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की सूची को कुछ अन्य समुदायों में शामिल करने की मंजूरी दी थी, जिस पर मैंने पहले भी चर्चा किया हूँ, तो आप उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा। इसलिए मैं बार-बार आप लोगों को बोलता हूँ लिस्ट को ज़रूर आप फॉलो कीजिए, प्ले लिस्ट को पढ़िए। प्ले लिस्ट को जब आज मान लीजिए आपने कम से कम अगस्त सितंबर तक का जो न्यूज़ कवर किया गया उसे ज़रूर देख लीजिए, ताकि बहुत सी चीज़ें आप लोगों का स्पष्ट हो जाएगा कि क्या चल रहा है। अब मान लीजिए यहाँ पर बहुत सी चीज़ें वहाँ पर मैंने चर्चा किया था 10-15 जनजातियों का, अब यहाँ पर पॉसिबल नहीं है कि उसकी चर्चा करूँ, नहीं तो इसका जो थीम है जो मैं बताना चाहता हूँ वो कहीं ना कहीं भटक जाएगा। इसलिए कुछ चीज़ें मैं इंट्रो बता देता हूँ कहाँ जाके पढ़ना है, तो आप लोग उसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा कि समय की बर्बादी ना हो। अब देखिए, अब इन राज्यों में जब शामिल किया गया है तो आपको चर्चा में रहा है। अब जम्मू कश्मीर भी अनुसूचित जाति जनजाति को शामिल किया गया है, तो इस वर्ष यह टॉप ट्रेंड करेगा प्रश्न आने के श्रेणी में, तो आप इसे जरूर। और बीपीएससी से प्रश्न पूछा है, इसके सब पार्ट से अभी मैं आगे आऊँगा, बताऊँगा कहाँ से प्रश्न PT में 67 जो बीपीएससी री एग्जाम हुआ वहाँ पर कहाँ से प्रश्न किया है। अगर आप पहले के न्यूज़ देखेंगे तो वो प्रश्न गलत नहीं किए होंगे, मुझे उम्मीद है, नहीं तो गलत जरूर हुआ क्योंकि उस प्रकार के ही प्रश्न थे। तो ध्यान रखिएगा, संबंधित समितियां ले इसके लिए कौन-कौन से अनुसूचित जनजातियों को श्रेणीबद्ध करने के संबंधित कमेटी का समितियों गठन किया गया, जिसमें लोकुर समिति 1965 याद रखिएगा, भूरिया आयोग 2002-4 को याद रखिएगा, सासा समिति 2013 को, और अभी वर्मा समिति जम्मू कश्मीर के मामले में वर्मा समिति, तो आप लोग इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अब सूची में शामिल करने के बाद अनुसूचित जनजाति को लाभ किस प्रकार से मिलता है। अब प्रश्न यहाँ मिलता है क्यों जरूरी है, आप समझ गए, कैसे आता है, सूची में बद्ध होता है वो भी समझिए, अब आयोग कैसे गठित हुई थी वो भी समझ गए। अब ये समझिए कि लाभ क्या मिलेगा, क्यों जरूरी हो जाता है किसी अनुसूचित जनजाति को इसमें श्रेणीबद्ध करने के बाद वो लाभ के पात्र कौन-कौन से हो जाते हैं। देखिए क्या होता है कि अनुसूचित जनजातियों संशोधित सूची में नए सूचीबद्ध समुदायों के सदस्यों को सरकार की मौजूदा योजनाओं के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए लाभ प्राप्त करने में सक्षम बना दे। जितना भी मौजूदा योजना है उसके लिए प्रत्यक्ष रूप से लाभप्रद हो जाएगा। मान लीजिए बकरवाल की श्रेणी आ जाती है तो उसे डायरेक्ट इस अनुसूचित जनजाति आयोग की जो योजनाएं चल रही है, अनुसूचित जनजाति जनजातीय मामलों के मंत्रालय के जितने भी आपको योजनाएं चल रही है सभी का लाभ उन्हें प्रत्यक्ष रूप से मिल जाएगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट तो यही होता है, जित योजनाओं का प्रत्यक्ष लाभ ही नहीं मिलता है। दूसरा, प्रमुख लाभों जैसे पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति, विदेशी छात्रवृत्ति, राष्ट्रीय फेलोशिप, शिक्षा के अलावा राष्ट्रीय राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति वित्त और विकास निगम में रियायती ऋण और छात्रों के लिए छात्रावास शामिल है, का भी लाभ इन्हें मिलता है। तो देखिए कितनी योजनाएं चल रही सरकार की जिसका लाभ इन्हें डायरेक्ट बकरवाल जैसी जो अनुसूचित जनजाति या अभी हाल ही में जिन जिनको शामिल किया गया है, जिन राज्यों के जातियों को, तो उनको यह डायरेक्ट लाभ प्राप्त होगा। तीसरा होगा, इसके अतिरिक्त अनुसूचित जनजाति सरकारी नीति के अनुसार सेवाओं में आरक्षण और शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश के लाभों के हकदार होंगे। तो पहले तो योजनाओं होगा, कुछ खास लिस्टेड योजनाओं पर भी लाभ मिलेगा। तीसरा, आरक्षण और शैक्षणिक संस्थाओं में जो आरक्षण की नीति है उसका भी लाभ इन्हें मिलेगा। अब इतना चर्चा होगी, अब स्थिति जान लीजिए, इनकी स्थिति क्या है, क्या स्थिति रखते हैं ये लोग। तो वर्ष 1931 की जनगणना के अनुसार याद रखिएगा, अनुसूचित जनजातियों को बहिष्कृत और आंशिक रूप से बहिष्कृत क्षेत्रों में रहने वाली पिछड़ी जनजाति कहा जाता था। तो प्रश्न यहाँ से पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा। तो इसे आप इस शब्द को याद रखिएगा, प्रश्न यूपीएससी ने यहाँ से क्रिएट किया है। साथ ही साथ वर्ष 1935 में भारत सरकार अधिनियम में पहली बार प्रांतीय विधानसभाओं में पिछड़े जनजातियों के प्रतिनिधियों को शामिल करने हेतु प्रावधान किया गया। यह यूपीएससी में स्टेट पीसीएस में कितनी दफ़ा पूछा इसका कोई सीमा नहीं है। स्टेट पीसीएस में अभी लगता है इस प्रश्न से लगभग पच्चीसों बार, पच्चीस से तीस बार प्रश्न क्रिएट किए जा चुके सभी पीसीएस में, यो बीपीएससी हो, यूपी हो, एमपी हो, छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो, हरियाणा हो या किसी भी हिंदी स्टेट पीसीएस में। इंग्लिश वाले का मैं नहीं जानता हूँ, जिसमें मान लीजिए केरल, तमिलनाडु ये सब स्टेट है, वहाँ का पीसीएस फॉलो नहीं करता हूँ। केवल हिंदी स्टेट पीसीएस का मैं यह बोलता हूँ कि कम से कम 25 से 30 बार इस यह टॉपिक से प्रश्न आपको किया गया है कि पहली बार प्रांतीय विधानसभाओं में पिछड़ी जनजातियों को प्रतिनिधि के रूप में शामिल कब किया गया था, तो 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम था उसके तहत ही।
साथ ही साथ नोट याद रखिएगा, यहाँ पर क्या नोट याद रखना है, जैसे संविधान अनुसूचित जनजातियों को मान्यता के मापदंडों का परिभाषित नहीं करता। मानदंड जो होते हैं जनजातियों के मान्यता किस रूप से, तो उसके लिए कोई मापदंड नहीं है या मानदंड नहीं है। अतः 1931 की जनगणना में निहित परिभाषा का उपयोग स्वतंत्रता के बाद के प्रारंभिक वर्षों में भी किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, प्रश्न यहाँ से क्रिएट किया है, क्या शुरुआती तौर पर यह, यह किस अधिनियम के तहत इसे मॉडरेट किया जाता था, यह ध्यान रखने की बात है। अब देखिए संविधान का अनुच्छेद 366 याद रखिएगा, जिसके सब आर्टिकल 25 केवल अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित करने के लिए प्रक्रिया प्रदान करता है। ध्यान रखिएगा, केवल अनुसूचित जनजातियों की परिभाषित करने के लिए प्रक्रिया प्रदान करता है। अनुसूचित जनजातियों का अर्थ ऐसी जनजातीय या जनजातीय समुदायों या जनजातियों या जनजातीय समुदाय के कुछ हिस्सों समूहों से है जिनमें संविधान के अनुच्छेद 342 के तहत अनुसूचित जनजाति माना है। तो देखिए यहाँ पर दो चीज़ें याद रखिएगा, पहले तो 342 को याद रखिएगा और 366 के 25 को। यह परिभाषित करता है अनुसूचित जनजाति कौन है और 342 यह निर्धारित लिस्ट कौन कौन से, लिस्ट में कौन कौन से शामिल है, तो जो लिस्ट में शामिल है वही अनुसूचित जनजाति है। पर यहाँ पर यह देखिए स्पष्ट रूप से परिभाषित करने की श्रेणी नहीं बताई गई है। ध्यान रखने की बात है कि स्पष्ट श्रेणी नहीं बताई गई, तो 366 को समझिएगा और 342 को समझिएगा। यह बहुत ही ज़रूरी है। अब इस प्रकार के कन्फ्यूज़न आ जाएगा तो आप एग्जाम में फंस जाइएगा। जैसे धार्मिक स्वतंत्रता के बारे में दी गई है, पर धार्मिक स्वतंत्रता किस स्तर पर होगी यह कभी नहीं बताया गया। उसी प्रकार अस्पृश्यता, आप 17 आर्टिकल पढ़ते हैं, आर्टिकल में अस्पृश्यता, अस्पृश्यता एक जघन्य अपराध है, पर अस्पृश्यता है क्या इसे स्पष्ट नहीं किया गया है। तो इसी प्रकार यह भी समझने की ज़रूरत है। तो प्रश्न ऐसे अगर एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप लोग एक्टिव मोड में काम कीजिएगा, हड़बड़ाहट में आप लोग आंसर मत दीजिएगा, नहीं तो क्वेश्चन मामला फंस जाएगा। देखिए 342 ए में बोला गया है क्या, राष्ट्रपति किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के संबंध में, जबकि राज्य के संदर्भ में राज्यपाल के परामर्श के बाद ही सार्वजनिक अधिसूचना द्वारा राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों के संबंध में जनजातियों या जनजातीय समुदायों के हिस्से या जनजातीय या जनजातीय समुदायों के भीतर समूहों को अनुसूचित जनजाति के रूप में निर्देशित किया जा सकता है। प्रक्रिया आप लोग समझ गए कैसे कैसे जाता है। अंतर्गत राष्ट्रपति और राज्यपाल के पास जाएगा तो यह निर्धारित करेगा आपको राष्ट्रपति ही, तो यह निर्धारित करने का 342 वन में बंद किया गया है। अब देखिए यहीं पर प्रश्न आपसे पूछा गया था, जहां पर बीपीएससी ने प्रश्न पूछा और आपने बहुत से लोगों ने गलती भी किया। तो देखिए संविधान में पांचवी अनुसूची जो शामिल है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के अलावा अन्य राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित जनजातियों के लिए प्रशासन और नियंत्रण के लिए प्रावधान करता है। तो यहाँ पर संपूर्ण जो, जो क्षेत्र हैं पांचवी अनुसूची में शामिल, उसके लिए यह लागू होता है। और साथ ही साथ छठी अनुसूची याद रखिए केवल चार राज्यों के लिए, असम, मेघालय, त्रिपुरा, जनजातीय सेवाओं के प्रशासन से संबंधित है। यही प्रश्न बीपीएससी ने आपको स्थानीय प्रशासन को जोड़कर दिया था। यहाँ पर जो अन्य भारत में जो स्थानीय प्रशासन की प्रवृत्ति है, प्रकृति है, वैसी प्रकृति इन राज्यों में नहीं है। तो यही प्रश्न आपसे पूछा था और ये छठी अनुसूची को संदर्भित करती थी और ये प्रश्न यहीं से सही होता। तो इसमें क्या एक्ट आता है, एक्ट आपको देखिए, इस एक्ट के बारे में मैं आपको चर्चा करूंगा नीचे। जैसे देखिए, ये पंचायतों के प्रावधान अनुसूचित क्षेत्रों तक का अधिकार उन्नीस सौ छियानवे के एक्ट के तहत यह यहाँ पर पंचायती राज जैसी व्यवस्था को कायम किया गया, न कि भारत के अन्य क्षेत्रों में जो पंचायती राज जिस रूप से होता वहाँ छठी अनुसूची वाले राज्यों में नहीं आता। और ऑप्शन में आप इन तीन में तीन राज्यों का नाम देखे होंगे, तो ऑप्शन जो बीपीएससी का था तो आप समझ सकते हैं। और छठी अनुसूची को मैंने कितनी बार आप लोगों को पहले बताया भी है, समझाया भी था उस समय कि अनुसूचित जनजातियों के संदर्भ में एक्ट के तहत 1946 का जो एक्ट है उसके तहत प्रशासन किया जाता है। तो आप लोग इसे चीज़ को समझिएगा। देखिए, वर्तमान में 705 से अधिक जनजातियां जिन्हें अनुसूचित किया गया है और सबसे अधिक जनसंख्या में आदिवासी समुदाय के उड़ीसा में है, तो याद रखिएगा। अब यहाँ पर प्रश्न ये भी पूछा था बीपीएससी, सबसे अधिक जनगणना 2000 जो हुई है लास्ट जनगणना, उसमें सबसे बड़ी जनजाति कौन है? तो आप अगर एक्टिव मोड में रहते तो वो भी सही मारते, भील जनजाति। तो ये सब चीज़ें आप लोग समझने की ज़रूरत है। कानूनी प्रावधान याद रखिएगा, ये तो संवैधानिक प्रावधान ऊपर मैंने सारे बता दिए। अब कानून के तहत कौन-कौन से प्रावधान किए गए, तो अस्पृश्यता के खिलाफ नागरिक संरक्षण अधिनियम दो उन्नीस सौ पचपन याद रखिएगा। अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, पंचायत का पंचायतों का प्रावधान अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे, इसे पेशा एक्ट भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, पेशा एक्ट भी इसे कहा जाता है। अनुसूचित जनजाति अन्य जो पारंपरिक वन निवासी वन अधिकार अधिकारों का मान्यता अधिनियम 2006 है, यह भी इन्हें अनुसूचित जनजातियों को वैधानिक प्रावधान देता है। साथ ही साथ अन्य तथ्य भी आप लोग जान लीजिए, इनसे संबंधित कौन-कौन से कानून संस्थाएं काम करती है, वर्क करती है इनके उत्थान के लिए। देखिए भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ जो ट्राइफेड है वो देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जब भी जनजातियों की चर्चा होगी ट्राइफेड की जरूर चर्चा होगी। जब भी जनजातियों के संदर्भ में या अनुसूचित जाति के संदर्भ में जब भी उनके वित्तीय समावेशन की बात होगी तो इसका ट्राइफेड की चर्चा होगी, या उनके वन अधिकार की बात होगी तो ट्राइफेड की चर्चा होगी। तो आप इसे पूरक समझिएगा। अनुसूचित जाति और जनजाति के मामले में जब भी मुद्दे आएंगे तो ट्राइफेड को आप, ट्राइफेड को आप लोग जरूर पढ़िएगा, समझिएगा, ताकि इस पर चीज़ें समझ में आए। नेक्स्ट आप लोग याद रखिए कि जनजातीय स्कूलों में डिजिटल परिवर्तन जो है वो भी आपको इनसे संबंधित का कुछ प्रावधान किए गए हैं। विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के उत्थान के लिए कार्य किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री वन धन योजना भी इनके लिए उपयोगी रूप से काम कर रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूं जो अनुसूचित जनजाति है, जाति से संबंधित मामलों के जो महत्वपूर्ण टॉपिक है उस पर सभी की पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। और मैं विस्तृत रूप से धीरे-धीरे समझाया हूँ तो और भी बेहतर तरीके से आप लोग समझ रहे होंगे। तो जो भी और भी पहले का जो न्यूज़ है उसे आप लोग देख लीजिएगा ताकि यह कंप्लीट टॉपिक हो जाए और आने वाले एग्जाम में आपसे प्रश्न नहीं छूटे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए एक केस स्टडी के तौर पर इसे आप देखिएगा, एग्जाम में आप लोग को प्रश्न किया जा सकता है या इंटरव्यू में यह प्रश्न किया जा सकता है। एथिक्स का जो पेपर होता है पेपर फोर, उसमें आपको प्रश्न कर सकता है या इंटरव्यू में कि जम्मू कश्मीर का जीडीपी जेल पर का हत्यारोपित गिरफ्तार हुआ है, जीडीपी जेल का जो थे उनकी हत्या कर दी गई थी, तो किस प्रकार से हेमंत लोहिया का केस आपका नज़र में किस रूप से आपको नज़र आता है, उसमें आपको आपकी राय पूछी जा सकती है, या ऐसे मामलों में प्रशासन किस रूप से कार्य करता है इसके संदर्भ में चीज़ें पूछी जा सकती है। तो इसका केस स्टडी आप लोग अपने अपने अनुसार से तैयार कीजिएगा और ग्रुप में शेयर कीजिएगा ताकि हम लोग देख सके, समझ सके कि सभी लोग इस रूप से एक्टिव रूप से हैं या नहीं हैं। देखिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कल दिया गया है क्वांटम साइंस के योगदान के क्षेत्र में। फ्रांसीसी विज्ञानी एलन जो एलन है उनको दिया गया है, अमेरिकी विज्ञानी जॉन एफ क्लोजर को दिया गया, ऑस्ट्रिया के विज्ञानी एंटन जिलिंगर को दिया गया। तो ये तीन नाम याद रखिएगा। हालांकि तीन कल मैंने इनके बारे में ग्रुप में ही शेयर कर दिया तो आप लोग सभी लोग पढ़ चुके होंगे, और जो लोग नहीं पढ़े तो ग्रुप में दे सकते हैं या पेपर में आप लोग कटिंग दिया हुआ तो आप लोग पढ़ सकते हैं किस रूप से क्वांटम साइंस के रूप में काम किए हैं इन्होंने। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, तब तक चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट जाके करिए। जो भी ग्रुप में लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग करिए अनिवार्य रूप से, क्योंकि आप समझिए इस चीज़ को जो मैं कर रहा हूँ उसकी प्रासंगिकता बनी रहे, अधिक से अधिक लोगों तक यह समझ आए कि नहीं कमेंट जो आ रहा है क्या वो ओरिजिनल ओरिजिनल में आ रहा है या डुप्लीकेट कमेंट है। केवल thanks sir के thanks sir के जैसा कमेंट आप लोग नहीं करिए, बस वहाँ आप ये कर सकते हैं अपना जो आपको महसूस हो रहा है ओरिजिनल, आपको न्यूज़ एनालिसिस जो पढ़ने के बाद जो महसूस हो रहा है, आपकी समस्या का समाधान जो हो रहा है, या आपका उपयोगी किस रूप से डॉक्यूमेंट में हो रहा है या आपके स्टडी मटेरियल के तौर पर हो रहा है, की नोट्स का कितना फ़ायदा हो रहा है, आप कमेंट सेक्शन में वो सब लिखें ताकि और लोग भी इसे समझ सके इसकी उपयोगिता, दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस की उपयोगिता को। यह कितनी बड़ी उपलब्धि होगी आप इसको समझ नहीं रहे हैं अभी। जब आपका एग्ज़ाम हॉल में आप बैठिएगा ना, और जितने करेंट के क्वेश्चन आपकी एक नज़र में सारे सही होंगे। मेंस में आप बैठिएगा तो मेंस का जो भी क्वेश्चन है उसका 50% मेंस का क्वेश्चन आपको प्रथम दृष्टया ही समझ में आ जाएगी कि प्रश्न का सेंस क्या है, प्रश्न की का जो प्रश्न पूछा गया एग्जाम में उसका रिक्वायरमेंट क्या है आंसर देने का, वो एक ही दृष्टिया में समझ में आ जाएगा जो एक साल का न्यूज़ एनालिसिस कर लेगा। तो मैं यही चाहता हूँ अधिक से अधिक लोगों को इसका फ़ायदा मिले। तो आप लोग ओरिजिनल कमेंट कीजिए कि हाँ क्या आपको इससे लाभ हो रहा है। इससे होता क्या कि हमें भी समझ में आता है कि नहीं एक्चुअली जो मैं कर रहा हूँ, जैसे आप लोग जैसे ही डिमांड करते हैं सर पेपर सेंड कर दीजिए, मैं क्यों आपको करता हूँ, तुरंत रिप्लाई करता हूँ। इसके पीछे समस्या ये है ना कि मैं अपने स्तर पर जवाबदेह बनना चाहता हूँ, तो आप भी अपने स्तर पर जवाबदेह बनिए। तो कमेंट जो कहा जा रहा है अपने जो आप महसूस कर रहे हैं उस कमेंट को लिखिए ताकि हम भी, क्योंकि उसमें देखिए पॉजिटिव भी आएगा कुछ नेगेटिव भी आएगा, तो पॉजिटिव तो बेहतर है, नेगेटिव जो आएगा उसमें मैं खुद सुधार करूं ताकि और भी बेहतर तरीके से दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस को किया जा सके। और मैं बार बार आप लोग करता हूं तो कुछ लोग हैं करते हैं कमेंट, कुछ लोग कमेंट करते हैं, कुछ लोग करते ही नहीं है। साथ में जो लोग करते भी हैं, जिसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो केवल thank you sir, welcome sir ये सब करते। देखिए मैं कितना बार बोला हूँ, मैं औपचारिकता को बढ़ावा नहीं देता हूँ। आप एग्ज़ाम ओरिएंट चीज़ों को करिए जिससे एग्ज़ाम में केवल फ़ायदा हो। मैं सबको दिल से चाहता हूँ, जो भी मेरे अभ्यर्थी हैं दिल से चाहता, जो मेरे अभ्यर्थी नहीं है वो भी अगर मुझे कॉल करते हैं तो मैं उसे सही सजेशन देता हूँ। तो आप मेरी जो व्यूस व्यूशिप है उसे समझिएगा, मैं क्यों इतना बार बार प्रेशर कर रहा हूँ आप लोगों को, इसलिए कि आने वाले समय में आपके अध्ययन शैली का यह एक मानक बने, ताकि आप जो मैंने गलतियाँ एग्ज़ाम में की वो आप लोग नहीं करें। पहली तो ये सम, समस्या का समाधान, और दूसरा कि क्वेश्चन देखते ही उसके फॉर्मेटिंग तैयार करने, मान लीजिए आंसर फॉर्मेटिंग तैयार करने के स्टेप पर हो और क्विकली करें, तो ये सब चीज़ तभी होगा जब आप एक्टिव मोड में वर्क कीजिएगा। बाकी समझदार आप लोग हैं ही।
तो आप लोग कीजिएगा। चलिए एक न्यूज़ देखिए, ये भी है यूपीएससी के जीएस पेपर टू में सेना का आधुनिकीकरण सीमा सुरक्षा से संदर्भ जब भी न्यूज़ आएगा इसमें यह आज टॉपिक में आप लोग को यह न्यूज़ कवर होगा। देखिए डेढ़ दशक से वायुसेना में रिटायर हो जाएंगे मिग 29 और जगुआर और मिराज श्रेणी के जो हमारे पास जो विमान है वो। तो देखिए सेना का आधुनिकीकरण किया जा रहा है, उसी के टॉपिक में यह आपको देखने को मिल जाएगा यूपीएससी के जीएस पेपर टू। और पीसीएस स्तर वाले इस टॉपिक को अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग टैली कर लीजिए, कहाँ आपके सिलेबस में है, उसके बाद इस न्यूज़ को कवर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं, मैंने अंडरलाइन कर दिया गया। हालांकि इस पर एक मैं वीडियो आप लोगों को बनाऊंगा, जल्दी मेरी तबीयत ठीक हो जाती है तो जल्द से फटाफट मैं सारे वीडियो को कंप्लीट कर जो मैंने बोला हूँ तो उसमें देखिए आधुनिकीकरण का पूरा आपको आज़ादी से लेकर वर्तमान तक का चर्चा करना होगा। किस फेज में कौन से आधुनिक हथियार की मांग हुई थी, उसकी डेली कब डिलीवरी कब तक हुई, उसके बीच में क्यों अंतर रहा था। तो मैंने गौरव आर्या का आपको एक मैं बोला था, कभी आप लोग को याद होगा, गौरव मेजर आर्या जो है, मेजर आर्या, उनका वीडियो देखने के लिए बोला था। वो रिटायर्ड मेजर हैं, उनकी जो आधुनिकीकरण, जो सैन्य आधुनिकीकरण के बारे में जो बात की गई थी बहुत ही तार्किक और सारगर्भित है। आप उसे सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर, आप उन्हें देख लीजिएगा, चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी क्यों डिमांड है। अब इस न्यूज़ के अनुसार देखिए 2035 तक इस जो विमानों का नाम लिया गया मिराज, मिग 29, जगुआर को बाहर कर दिया जाएगा बेड़ा से। हालांकि वायु सेना जो प्रमुख एयर चीफ मार्शल है वी आर चौधरी, उन्होंने स्पष्ट किया कि लड़ाकू विमानों के बेड़ों को 42 तक करने का ही लक्ष्य समीक्षा नहीं की जा सकती की जाएगी। अर्थात देखिए 2042 तक वायुसेना विमानों को बयालीस बेड़े के लक्ष्य हासिल करने का प्रयास कर रही है। तो वायुसेना के पास इस समय इकतीस बेड़े हैं, उसका लक्ष्य बयालीस बेड़े तक तैयार करना है। तो 2035-36 तक भारतीय वायुसेना 35 बेड़े का लक्ष्य हासिल कर लेगी, उसके बाद आपको 42 तक 42 बेड़े का लक्ष्य हासिल कर लेगी। तो ये सब चीज़ें अपडेट रहना है और जो चीज़ें पहले मैंने कवर किया उसे आप लोग टैली कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सब चीज़ों को आप लोग समझते होंगे कि मैं क्या दिशा निर्देश दे रहा हूँ, क्या आप लोगों को इंगित करता हूँ, कहाँ जाने बोल रहा हूँ, किस न्यूज़ को देखने बोल रहा हूँ। प्लेलिस्ट में आप लोग जाइएगा, yukti ias के प्लेलिस्ट में आप लोग वहाँ पर सारा न्यूज़ मिल जाएगा, बस आप लोग फॉलोअप कीजिए, उसे देखिए। अब घरेलू हिंसा कानून लागू होगा या वरिष्ठ नागरिक कानून तय करेगा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में यह मामला गया है क्योंकि कुछ मामला ऐसे पंजाब के पटियाला में हुआ जहां पर घरेलू हिंसा के मामले में पति पत्नी में विवाद चलता था। अब वरिष्ठ नागरिक उनके पिता थे, उन्होंने सक्षम अथॉरिटी के समक्ष अर्जी एक देती है कि पति पत्नी जो हैं दोनों, यानी मेरा बेटा और मेरी पुतो, उसके भी बहुत झगड़े होते हैं जिसका समाधान मैं नहीं निकाल पा रहा हूँ, मेरे घर से उन्हें बाहर कीजिए। तो जो वहाँ के अथॉरिटी थे उन्होंने यह माना भी और उनको बोला कि बाहर जाइए, उसके पहले आप पत्नी के जो किराए के घर का अवेलेबल कराइए और पहले पति अपने पत्नी के लिए किराए के घर की व्यवस्था करे और बच्चों की पढ़ाई के लिए खर्च उठाए। तो देखिए इसके मामले में पहले हाई कोर्ट जाता है यह मामला, फिर इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाती है। उसी में सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है क्या कि इसका फैसला मैं करूंगा कि घरेलू हिंसा को लागू होना या वरिष्ठ नागरिक कानून। तो इस पर आने दीजिए, पहले घरेलू हिंसा पर मैंने पहले भी चर्चा किया हुआ, वरिष्ठ नागरिक कानून पर पहले भी मैंने चर्चा किया है, तो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। इस पर जब न्यूज़ आएगा तो हम लोग उस दिन विशेष रूप से चर्चा करेंगे क्या सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश दिया है, क्या कानून घरेलू हिंसा कानून क्या लागू होगा इस मामले में या वरिष्ठ नागरिक कानून, दोनों पर हम लोग चर्चा करेंगे। तब तक के लिए हम लोग वेट एंड वॉच की स्थिति रखते हैं, क्योंकि अभी जो मामला सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में रहता है उस पर उचित नहीं होता किसी मुद्दे पर अपना विचार रखना, क्योंकि कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट भी हो जाता है, कंटेम्प्ट, और साथ ही साथ आपकी यह बौद्धिकता के स्तर को भी दर्शाता है कि किसी मामले में न्याय माननीय न्यायालय अपनी निर्णय, अपनी बौद्धिक क्षमता दिखा रहा है, वहाँ पर आप बिना वजह अपनी बौद्धिकता स्पष्ट कर रहे हैं। तो मैं उन सब चीज़ों को प्रमोट नहीं करता हूँ। देखिए मैं इस न्यूज़ को भी आपके लिए केस स्टडी के तौर पर लेकर आया हूँ। आपको याद रखिएगा, जब भी राजनीतिक लोकतंत्र की बात की जाएगी, लोकतंत्र के अस्तित्व की बात की जाएगी, तो केस स्टडी के तौर पर आप इसे डाल सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। हालांकि मैंने कल Telangana CMO office, PMO office, supreme court और हाई कोर्ट आंध्र प्रदेश हैदराबाद, मैंने वहाँ पर इसे ट्वीट किया इस मामले को। क्यों? क्योंकि ये लोकतंत्र के साथ इतना गंदा मजाक मजाक है, इसे आप इस स्तर से समझ सकते हैं। किसी भी पार्टी विशेष की अगर स्थापना दिवस मन रहा है, जश्न मनाया जा रहा है, उसके एवज में खुले तौर पर आप शराब की बोतल और मुर्गा, जो पोल्ट्री फार्म का मुर्गा होता है, वो खुले तौर पर दे रहे हैं। और उसके बाद क्या है कि उसका फोटो सेशन भी कर रहा है, यूट्यूब पर भी डाला जा रहा है। तो समझ सकते हैं लोकतंत्र क्या इस स्तर पर पहुंच गया है कि अपनी लोकतंत्र विरासत की स्थापना के लिए इनका उपयोग करें अपने मतदाताओं को लुभाने के लिए। अगर जश्न मनाना ही है, अगर सभी को पार्टियां देना है तो एक पंगत लगाइए और बेहतर तरीके से लोगों का सेवा कीजिए, खिलाइए पिलाइए, कोई इशू नहीं है। पर इसका तर्क यही हो सकता है कि आप किस हद तक अपनी लोकतंत्र विचारधारा को लेकर जा रहे हैं कि आपकी स्थापना, आप किसी पार्टी की स्थापना के पीछे कुछ मूलाधार होता है, मूल उद्देश्य होता है, लोकतांत्रिक मान्यताएं होती हैं या लोकतंत्र को मजबूत करने की प्रवृत्ति उसमें होती है। तो इस प्रकार से आप अक्सर देखते होंगे चुनाव के दौरान भी यही चीज़ें होती हैं। तो होता क्या इससे, देखिए इससे होता क्या, जनता में एक परसेप्शन बन जाता है, जनता में एक मनो मनोभाव उत्पन्न हो जाता है कि पार्टियां इस प्रकार से ही सेवाएं देती हैं। समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोगों को? अगर मुर्गा और दारू दे रहा है तो चुनाव के दौरान भी यही अपेक्षा जनता करेगी कि जब स्थापना के समय ये पार्टी ये दी है तो चुनाव के समय और भी कुछ देगी। तो प्रलोभन का जो स्तर है बढ़ेगा, जनता जो लोकतंत्र का सही उचित उपयोग करना चाहिए, मत का उपयोग करना चाहिए, नहीं कर पाएगी। इसके पीछे यही मूल कारण था और इसलिए मैंने ट्वीट किया आपको supreme court, high court, CMO office Telangana, PMO office आपको ट्वीट किया और निर्वाचन आयोग को भी साथ में टैग किया था। तो समझिए कि यह कितनी बड़ी भूल होगी किसी पार्टी के द्वारा कि आप खुले तौर पर इस प्रकार की चीज़ें कर रहे हैं। और इसके देखिए, मैं इनकी मंशा पर नहीं जा रहा हूँ, इनकी व्यवहारिकता के स्तर पर जा रहा हूँ। इनकी मानसिकता हो सकती है कि लोगों में सक्रिय होने के लिए या तो लोगों को आ, पार्टी बनने के जश्न में खुशी में ये दे रहे होंगे, देना चाहिए। मैं कहाँ बोल रहा हूँ पार्टी नहीं दीजिए, आप सभी लोगों को बुला के पूरे रेस्टोरेंट में खिलाइए, बैठाइए, या तो पंडाल लगा के खिलाइए सभी लोगों को। पर यह क्या करना चाहते हैं, जिंदा मुर्गा दे रहे हैं, एक दारू दे रहे हैं। इसका मतलब है कि चुनाव के दौरान भी आप ये करते होंगे। जब जश्न की पार्टी आपका गठन के समय ये कर रहे हैं तो चुनाव के दौरान भी करते हैं, अब जाहिर है। और ऐसी घटनाएं बहुत सी देखने को मिलती है हमें चुनाव के दौरान। तो इस पर अंकुश लगाने की ज़रूरत है, चुनाव आयोग को सख्त इस पर निर्णय लेने की ज़रूरत है। इस प्रकार के कार्य गतिविधि होता है तो चुनाव आयोग को इस पर दंड का प्रावधान करना चाहिए, मेरा यह मानना है। तभी जाके चीज़ें लोकतंत्र वास्तविक रूप से सफल होगी, रुकेगी और उस पर काम होगी। अब ये नेक्स्ट न्यूज़ देखिए, बिहार में ओबीसी सीटों के समान मान्यता मानते हुए नगर निकाय चुनाव को आदर्श आदेश दी है कि आप पुनः चुनाव वहाँ डेट कैंसिल किया गया है और चुनाव का पुनः नियोजन किया जाए और चीज़ें आरक्षण ओबीसी सीटों को समान माना गया माना जाए। ऐसे कुछ बातें उभर कर सामने आई तो उस पर हम लोग देखते हैं क्या है।
देखिए, राज्य निर्वाचन आयोग ने अति पिछड़ों के लिए आरक्षित सीटों को समान घोषित कर चुनावी प्रक्रिया को शुरू कर सकता है, यह बात की गई है। और हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि जब तक बिहार में सरकार सुप्रीम कोर्ट द्वारा तय ट्रिपल टेस्ट की प्रक्रिया को पूरा नहीं कर लेती, तब तक अति पिछड़ी के लिए जो जातियां हैं उनके लिए आरक्षित सीट समान मानी जाएगी। ठीक है, तो ये बातें की गई है। तो ये ट्रिपल टेस्ट क्या होता है यह एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो यह, यह देखने को मिलेगा आपको, एक ट्रिपल टेस्ट सुप्रीम कोर्ट द्वारा बताया गया एक फार्मूला है, उसमें उस राज्य के ओबीसी के पिछड़ेपन पर आंकड़े जुटाने के लिए एक विशेष आयोग गठित करेगा और आयोग की अनुशंसा के अनुसार प्रत्येक स्थानीय निकाय में आरक्षण के अनुपात तय करने को कहा था। और साथ ही साथ एससी एसटी ओबीसी के लिए आरक्षण की सीमा कुल सीटों का 50% की सीमा से ज़्यादा नहीं होगा। यही ट्रिपल टेस्ट है। अर्थात पहले तो विशेष आयोग का गठन करके उसकी अनुशंसा के आधार पर आरक्षण का अनुपात तय करेगा और जो आरक्षण दिया जाएगा उसकी कुल सीमा 50% से अधिक नहीं होनी चाहिए। यही ट्रिपल टेस्ट सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई थी, जिसका उल्लंघन शायद किया गया था, जिस पर जो प्रारंभिक दो चुनाव होने वाले थे नगर निकाय के, उसको शायद कैंसिल कर दिया गया। मैं न्यूज़ कल शायद कहीं देखा था, उसी के संदर्भ में बोल रहा हूँ, पर यहाँ पर स्पष्ट नहीं किया गया है, तो को कैंसिल कर दिया गया। उस पर पुनः बाद में डेट घोषित की जाएगी, उसके बाद इस पर आपको विस्तृत चर्चा की जाएगी। तो ये ट्रिपल टेस्ट आप लोग याद रखिए, बाकी चीज़ें आप लोगों को याद नहीं रखनी है, बस ट्रिपल टेस्ट याद रखनी है, एग्जाम में पूछा जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में। चलिए नेक्स्ट है, नगर निकायों के चुनाव के संदर्भ में आपको ट्रिपल टेस्ट क्या होता है यह पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, देखिए मध्य प्रदेश पहला राज्य होगा जहां हिंदी में होगी एमबीबीएस की पढ़ाई। तो आपको PT फैक्ट है, PT फैक्ट के रूप में पीसीएस स्तर पर पूछे जाते हैं, जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम वहाँ भी पूछे जाते हैं, तो आप इसे कवर कर लीजिएगा। बाकी चीज़ें एग्जाम ओरिएंट नहीं है तो आपको सब चीज़ें कवर करके नहीं चलनी है। देखिए बूझने से पहले बहुत कुछ दे गया मंगलयान, तो मंगलयान अपने लक्ष्य से कहीं अधिक काम किया है, तो मंगलयान अब असीमित अंतरिक्ष में चला गया है। देखिए इस मंगलयान को देख लीजिए आप लोग, और मंगलयान कितनी उपयोगिता लेकर आया था भारत के लिए, कितनी उपलब्धियों को लेकर आया था, इस लेख में बताया गया है। और इसने मैं अंडरलाइन कर दिया कर दिया हूँ, इसे आप लोग लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिएगा। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें और बताने लायक नहीं, सारी चीज़ों को यहाँ स्पष्ट कर दिया गया है। और यह यूपीएससी जीएस पेपर 3 के अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और इसरो की उपलब्धि के टॉपिक में यह लेख आज का कवर करता है। और आप लोग स्टेट पीसीएस वाले इस टॉपिक को आप लोग मिला लीजिएगा, टैली कर लीजिएगा, ताकि एग्जाम ओरिएंट आप चीज़ें कर सकें।
चलिए अब हम लोग इस पर कुछ चीज़ें बात कर लेते हैं। तो जैसे इसमें देखिए, देखिए छः महीने का इस पर कुछ ही छः महीने, देखिए लाइन याद रखिएगा, भारत जिस मंगलयान को भारत ने सिर्फ छः महीने के लिए मंगल ग्रह की कक्षा में भेजा था, अब वह अंतरिक्ष की गहराइयों में विलीन हो गया है। हालांकि खामोश होने से पहले मंगलयान अपनी तयशुदा जिंदगी से सोलह गुना ज़्यादा या आठ वर्ष आठ दिन जीवित रहा और इस अवधि में उसने वह सब कुछ दिया जिसका हम हमारा देश हकदार था या भारत हकदार था। तो 5 सितंबर 2013 को यह मंगलयान छोड़ा गया था, जो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी इसरो के Sriharikota space centre polar satellite vehicle C twenty five के मदद से प्रक्षेपित कर इसे भारत पहले ही प्रयास में ये आपको यह प्रक्षेपित कर दिया गया था। और 24 मार्च 2015 तक ही इसका कार्य कार्यकाल था। 15 से यह लगातार काम कर रहा था। इसकी लागत लगभग 450 करोड़ थी, जो हॉलीवुड के ग्रेविटी मूवी बनी थी उसकी लागत के बराबर थी। सोच के देखिए कितनी कम में ही हम लोग मंगल ग्रह तक अपनी प्रौद्योगिकी को भेज सके थे। और देखिए इसमें जो चीज़ें देखिए समझिए कि 350 किलोग्राम वजनी मंगलयान को इसकी बैटरियों ने इतने लंबे समय तक जीवित रखा, ऐसे कीर्तिमान रचने लायक बनाया है। तो ये लाइन आप लोग चीज़ें समझिएगा, यह दर्शाता है कि प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी का सक्षम उपयोग कैसे किया जा सकता है, न्यूनतम उपयोगिता के साथ अधिकतम परिणाम कैसे प्राप्त किए जा सकते हैं, यह यह लाइन समझाता है। साथ ही साथ यहाँ ध्यान रखिएगा, पृथ्वी की औसत दूरी के बारे में चर्चा किया गया, जो सभी लोग जानते हैं 22 करोड़ से 32 करोड़ किलोमीटर के आसपास होता है। पृथ्वी के औसत जो दूरी है मंगल के, उसके बीच में अप डाउन होता है, वो सब आंकड़े आप लोग देख लीजिएगा। और अमेरिका स्पेस एजेंसी जो मंगलवार मंगलयान के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा खर्च करके नासा ने भेजा था मंगलयान पर, वो सब आंकड़े आप लोग देख लीजिएगा। अब मंगलयान ने क्या खोजा वहाँ पर, ये देखिएगा, ऐसे उपकरण और सेंसर लगाए गए थे मंगलयान पर जहाँ काम वहाँ की सतह के मौजूद खनिजों को पता लगाना था, मीथेन गैस का पता लगाया, साथ ही तस्वीरों के जरिए मंगलयान के विभिन्न जगहों के बनावट का सटीक ब्यौरा दिया, प्रस्तुत किया। तो ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें आपको मंगलयान के संदर्भ में दी गई है। मंगलयान में लगे कलर कैमरे, मार्स कलर कैमरे ने क्या किया, 1100 चित्र खींचे, जिनकी सहायता से इसरो ने मंगल ग्रह के अलग-अलग स्थानों पर ब्यौरा दर्ज करते हुए बृहत मार्स एटलस तैयार किया। तो याद रखिएगा, मार्स एटलस भी तैयार मंगलयान के द्वारा ही इसरो ने किया है।
मंगल के चंद्रमा डिमोस की पहली बार तस्वीर इस ग्रह उपग्रह के द्वारा ली गई थी, जो विश्व में पहली बार ऐसी कोई घटना हुई थी। ध्यान रखिएगा, मंगलवान मंगलयान से पहले किसी अन्य यान ने इसे नहीं खींचा था। तो जो मंगल का चंद्रमा उपग्रह है डिमोस, उसकी भी यह तस्वीर ली थी, तो यह उपलब्धि हासिल की थी। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पर मंगल ने वहाँ पर कुछ खोज किए थे, जैसे मंगल पर आए धूल के तूफान का अध्ययन करना था, सतह के 270 किलोमीटर ऊपर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का आकलन करना था, और मंगल के बाह्य बाह्य मंडल हार्ट ऑर्गन की खोज करना था। तो ये सब चीज़ें कर चुका है वो। और साथ ही साथ इसरो की कारो, कारोबारी शाखा जो एक्सट्रीट कॉरपोरेशन के को कितना आर्थिक लाभ हुआ इससे स्पष्ट विवरण उपलब्ध नहीं है, पर इतना जान लीजिए इसकी प्रासंगिकता बहुत ही बनी रही थी। तो यह सब चीज़ें आपको समझने की ज़रूरत है। अब मार्स जो मिशन है, एक सफलता ने भारत को अंतरिक्ष विज्ञान के मामले में काफ़ी आगे लाकर खड़ा कर दिया। अब स्थिति यह है कि जब तक मंगलयान दो का सफल प्रक्षेपण नहीं हो जाता, भारत का कई मामलों दूसरे देशों पर निर्भर होना पड़ सकता। देखिए ध्यान यहाँ चीज़ें चीज़ें देखिएगा, मंगल वन भेजा जा चुका है, पर मंगलयान टू जो यान लक्ष्य था उसे अभी तक नहीं भेजा गया। उसके पीछे बहुत से कारक कारण है, तो उस पर जल्द ही इसरो काम कर रही है। जब हम इसके नेक्स्ट लेवल पर जाएंगे तो हम और भी चीज़ें संग्रहित कर पाएंगे मंगल ग्रह से। तो ये सब चीज़ें हैं, पर मंगल ग्रह मूल रूप से क्या-क्या उपयोगिता लेकर आया था इसे आप लोग जानिएगा। सभी चीज़ों पर चर्चा की जा चुकी है। और देखिए यहाँ पर पूछा जा सकता आपसे, देखिए कारण क्यों है मंगल ग्रह टू को मंगलयान टू को नहीं भेजने का, उसके पीछे कारण देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप लोग इसे कवर कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में जो आए तो आप लोग समझ सके और बता भी सके इंटरव्यू में कि इंसानों का जो अंतरिक्ष में ले जाने की जो मिशन गगनयान है, चंद्रमा पर ऑर्बिटर एवं लैंडर उतारने की जो योजना है, चंद्रयान तीन, सूरज के वैज्ञानिक अन्वेषण की परियोजना के लिए आदित्य एल की जो इसरो की ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, जबकि मंगलयान टू के संदर्भ में आपको चीज़ें डेट नहीं मिल पाई, इसी वजह से ये लेट हो रहा है। तो इस पर इसरो इस सब प्रोजेक्ट पर भी काम कर रहे जिसके वजह से लेट हो रहा है, ऐसी कोई मंशा और भी नहीं है। तो चीज़ें देखिए, काम बहुत ज़रूरी है कि जो हम लोग प्राप्त किए हैं उसकी उपलब्धि जल्द से जल्द हम लोग और भी बेहतर तरीके से कर सकें। तो मंगलयान जो टू है उसे भी भेजने की अनुशंसा इसरो को करनी चाहिए, उसकी भी गति बढ़ानी चाहिए। देखिए एक न्यूज़ और भी था जिसको 15 अगस्त 2022 को मैंने कवर किया था, इस पर सारी चर्चा उस दिन एमएसपी कमेटी का गठन क्यों किया गया है, किसान आंदोलन हुए थे तो उसके बाद स्थितियां क्या उभरी थी और उच्च स्तरीय समिति में क्या पहली जो बैठक हुई उस पर क्या चर्चा हुआ था, परिचर्चा हुआ था। तो 15 अगस्त 2022 का न्यूज़ आप लोग कवर कर लीजिएगा।
जो लोग की नोट्स बना चुके हैं वो आज की न्यूज़ में केवल इस जो अंडरलाइन किया हुआ उस, उसे ऐड कर लीजिएगा ताकि आप लोग का काम आज का बन जाएगा। देखिए, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो समेत कृषि क्षेत्र के विभिन्न मुद्दों पर विचार के लिए गठित उच्च स्तरीय समिति की दूसरी बैठक, जिसमें प्राकृतिक, परंपरागत और जीरो बजट और जैविक खेती पर चर्चा किया गया है। तो दूसरी बैठक की जो मुद्दा था यही था, जहां पर इस बैठक में उभर कर सामना आया जो मंडी कानून के मकड़ जाल से किसानों को मुक्त कराने की सख्त ज़रूरत है। कृषि क्षेत्र में कानून सुधारों की आवश्यकता बनी हुई है। जो तीन कानून आए थे वो यही काम कर रहा था। हालांकि उसमें कुछ चीज़ें हो सकता है जो किसानों के हित में ना नज़र आ रहा हो प्रथम दृष्टया, पर उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि मंडी कानूनों को सही करना था, कृषि सुधार के कुछ विकल्प देने थे। तो चीज़ें देखिए, अब विरोध हुआ है, विरोध होने के बाद समस्याएं और भी उभर कर सामने आ गई है। जहाँ तक मैं देख रहा हूँ, समझ रहा हूँ, इसका अभी कोई निष्कर्ष नहीं निकल सकता है, क्योंकि चीज़ें और पेचीदा बनती जा रही है। जब तक इसकी संपूर्ण बैठक नहीं हो जाती है, एक सामान्य रूप से मत नहीं बन जाता। इसकी बैठकों में जो किसान आंदोलन के नेता लोग हैं वो भाग भी नहीं ले रहे हैं। अब सरकार ही इसे मॉडरेट कर रही है, सरकार ही इसे बैठक को नियोजित कर रही है। सभी लोग जो भागीदार होना चाहिए, जो लोग विरोध करें तो वही नहीं आ रहे हैं। अब बताइए, जब विरोध हो रहा था, मैंने किसान नेता जो थे, किसान आंदोलन संगठन था, उनको मैंने ट्वीट भी किया था। आपको मैं ट्वीट हो सका मैं दिखा भी दूंगा कि कुछ नेता लोग थे जो बिना ज्ञान के अर्धज्ञान दिए हुए थे, उनसे मैंने केवल यही सवाल पूछा था, आपके पास इन समस्याओं के सुधारने के लिए कोई विकल्प है या कोई ऐसा कानून है, कोई ऐसा रोड मैप है जिसके आधार पर मंडी कानूनों को जो मकड़ जाल उसको समाप्त किया जाए या कृषि सुधार किया जाए, कृषि का आधुनिकीकरण किया जाए, कृषि ऋण को माफ़ करने के एक योजनाबद्ध तरीके से आपके पास कोई योजना है? तो विश्वास मानिए कि जो लोग भी इस मामले में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं उनका कोई जवाब नहीं है। ट्वीट सभी ने देखा, रिस्पॉन्स, क्योंकि पता चल जाता किसने चेक किया किसने नहीं किया है, सभी का मैंने फॉलोअप किया था। तो समझिए, विवाद उत्पन्न सभी लोग करते हैं, विवाद का समाधान ढूंढने का प्रयास कोई नहीं करते हैं। क्या हुआ, किसी मुद्दे पर लोग बिना मतलब के बोल दिए, कोई बात नहीं, बोल के निकल लिए। अब आंदोलन भारत में इतनी बड़ी आंदोलन हो चुकी किसान आंदोलन का, चलिए मान लेते हैं आंदोलन हुआ, तो एक टेबल जब व्यवस्था बनाया गया टेबल पर चर्चा करने के लिए, तो सभी पार्टियों को, सभी राजनीतिक संग, किसान संगठनों को इस पर बात करनी चाहिए बैठ के, क्या सरकार के सुझाव होने, सरकार को सुझाव देनी चाहिए। अब उस पर लोग भाग ही नहीं ले रहे हैं, तो समस्या यही हो जाती है। अगर सरकार कुछ सुधार करना चाहती है तो उसका विरोध करते हैं, और जब सरकार आपको मंच प्रदान करती है तो उसमें आप लोग भाग नहीं लेते हैं। तो इसके बीच देखिए दोहरे मापदंड देखने को मिल जाता है और समस्या यहीं से क्रिएट हो जाता है। जो समस्या जहाँ थी वहीं रह जाती है। तो जल्द ही देखिए इसमें जो चीज़ें उभर कर सामने आएगी, तो अभी वेट एंड वॉच करते हैं हम लोग और देखते हैं कि क्या इस पर निर्णय आता है। नहीं तो सरकार विवश होकर फिर अगले कभी सत्र में आपको किसान आंदोलन लाएगी और उस पर चर्चा परिचर्चा करके आपको जो चीज़ें वो करना चाहती है वो कर देगी। देखिए नेक्स्ट है, यूक्रेनी क्षेत्रों में विलय संधि के रूप में संसद पर मुहर लग गया है। तो ये देखिए जानिएगा किन किन क्षेत्रों को याद रखिएगा, आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है PT क्रिएट में, PT ऑप्शन, PT के रूप में प्रारंभिक परीक्षा में। तो पूर्वी जो डोनेट्स्क है और लुहांस्क और दक्षिणी खरसेन और जिपोर्जिया जो क्षेत्र है उनको देश में हिस्सा में शामिल करने संधि पर मंजूरी दे दिया है रूसी संसद, ऊपरी संसद और निचली संसद जो है उसने भी जनमत संग्रह कराया था, मुहर लग गया है। ये जो चारों क्षेत्र है यूक्रेन के अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त 18% भूभाग को सा, साझा करते हैं। देखिए मैं यहाँ एक दो चीज़ें कहना चाहूँगा, बाकी चीज़ें आप लोग समझिएगा। जब रूस का विकेंद्रीकरण किया जा रहा था तो सभी विश्व के लोग उसका मजाक कर रहे थे कि मैंने रूस का रूस का विखंडन कर दिया, ठीक ना, कि हमने ऐसी युक्ति लगाई जिसके रूस का विखंडन हो गया और रूस तरह तरह तरीके से टूट गया। तो रूस जब अपने भूभाग को लेना चाह रहा है शक्ति प्रदर्शन के तहत ही, तो अब भी उन लोगों को मिर्ची लग रही है। मैं साफ साफ दो में कह रहा हूँ, अभी मिर्ची लग रही है। तो जब ये उचित था तो ये भी उचित है ना। पर यहाँ पर ये समझने की ज़रूरत है, यहाँ पर लोकतंत्र व्यवस्थाओं को हलावा नहीं, हला, लोकतंत्र व्यवस्थाओं का हवाला नहीं दिया जाएगा, पर यहाँ पर लोकतंत्र व्यवस्थाओं का हवाला दिया जाएगा। आप सोच सकते हैं रूस की इतनी बड़ी जनसंख्या को, इतने बड़े भूभाग क्षेत्र को, मिडल ईस्ट, जो हम मिडल ईस्ट के ऊपर जो देश है, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान है, इस रूप से हम लोग तोड़ते हैं, तो उस देश की आम जनता या नेताओं के प्रति क्या मनोभाव रहा होगा, आप उस दौर पर जाके सोच के देखिए। तो जब इन्होंने इस प्रकार की घटनाएँ दी, इसलिए देखिए रूस है ना, इसलिए ज़्यादा होकर यूक्रेन के मामले में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है। कारण उसके पीछे यही है, उसको कभी अतीत में ऐसी घटनाएँ दी गई है, उसे ऐसा दंश दिया गया है जिसका वह रिएक्शन कर रहा है इस दौर में। पर जब यह हो रहा है रिएक्शन तो यहाँ पर लोकतंत्र का हवाला दिया जाएगा। जब रूस का विघटन किया जाता है वहाँ लोकतंत्र का हवाला वह नहीं दिया जाता। और मैं कितनी बार बोला हूँ, अमेरिका ऐसा देश है जिसने किसी को डसा नहीं अपने ढंग से, ऐसा कोई देश है ही नहीं। ध्यान रखिएगा, इसकी जब ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो तुरंत वो लोकतांत्रिक मान्यताओं पर उभर कर सामने आ जाता है। नहीं तो आप सोच सकते हैं कि जब उसके आतंकवादी हमला हुआ था उसके वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर, तो आतंकवादी पहले अच्छे अच्छे आतंकवाद और बुरे आतंकवाद हुआ करते थे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला होने से पहले। पर जैसे ही हमला हुआ किसी भी विश्व सहमति नहीं लिया और डायरेक्ट वो अफगानिस्तान पर हमला बमबारी करना शुरू कर दिया। कुछ नॉर्मल फार्मूला को एक तरफा एक तरफा लेते हुए अपने इस इसके बदले में आतंकवादी घटना जो हुआ था उसके बदले में उनके जो कमांडर थे उसकी उसका शिनाख्त करना, क्योंकि उसने अपनी अमेरिकी जनताओं से वचन दिया था कि जो भी हत्यारे उसको बख्शा नहीं जाएगा। ओसामा बिन लादेन उसको अफगानिस्तान में जाकर मारता है। पर उसी आतंकवाद के मामले में भारत यह बोलता है कि पाकिस्तान आतंकवादी समूहों को प्रश्रय देता है, तो अमेरिका वहाँ नेगोशिएशन करता है और वो बोलता है वहाँ पर कि पाकिस्तान में कुछ चीज़ें दोनों को हम पाकिस्तान इंडिया को दोनों के हित हम अलग-अलग रूप में देखते हैं। हथियार जो भारत पाकिस्तान को दे रहा अमेरिका, उसके लिए युक्तियुक्त कारक वो बता देता है। तो समझ सकते हैं कि कितनी दोहरी नीति वो लेता है और विश्व इसका ही दंश झेलता है। अगर आप किसी मुद्दे पर स्पष्ट हैं कि आतंकवाद जैसे मुद्दे पर आप एक तरफ जाकर किसी देश के संप्रभुता के खिलाफ जाकर कार्य कर सकते हैं, तो भारत जैसे देश में आतंकवादी जो प्रताड़ना बढ़ी हुई है उस पर किसी देश को हथियार क्यों सपोर्ट करते हैं? इसके पीछे यही लॉजिक है। जब आप करिए तो आपके लिए लोकतंत्र आपके एवज में है, आपके बिहाफ में है। जब कोई देश उसके विरुद्ध, मान लीजिए अब इंडिया सर्जिकल स्ट्राइक स्ट्राइक किया था, तो अब तो अमेरिका जैसे जो हाउसेस हैं वो इस पर प्रतिक्रिया कुछ दी थी, पर जब यह लोकतंत्र के हवाले देना शुरू करे, उसी मामले में आप यहाँ देख सकते हैं यूक्रेन और रूस के मामले में। अब रूस अधिग्रहण करना चाह रहा है तो वहाँ पर लोकतंत्र के दावे किए जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर एलन मस्क जो हैं उन्होंने ये एक बात बोली कि यूक्रेन युद्ध खत्म करने की योजना साझा की जाए, जिस पर यूक्रेनी राष्ट्रपति जेलेंस्की ने समेत वहाँ की जनता ने तीखी प्रतिक्रिया की और डोनबास और क्रीमिया के लोगों को ही निर्णय करने दे अथवा वे यूक्रेन के साथ रहना चाहते हैं या रूस के साथ रहना चाहते हैं, अर्थात उस जनता पर छोड़ दिया जाए कि आप किस क्षेत्र में रहना चाहते हैं। तो देखिए बात यहाँ वही रूसी जो विखंडन किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, उसी के संदर्भ में जब वहाँ भी यही बात बोली गई थी, पर अभी आप लोकतंत्र का हवाला दे रहे हैं तो यह समस्याएं विकट कर देती है।
तो आगे हम लोग देखेंगे इस पर क्या है न्यूज़। देखिए एक चीज़ और है यहाँ पर समझने की ज़रूरत है, दुबई में दशहरे से एक दिन पहले खुला नया हिंदू मंदिर। ये कितनी बड़ी उपलब्धि है भारतीय संस्कृति का, आप लोग समझ सकते हैं। और यूएई मुस्लिम कंट्री होकर अपनी भूभाग पर किसी हिंदू मंदिर को बनवाना और उसके, उसके विचारधारा को विकसित करना उस देश की कितनी बुद्धि, बुद्धिजीविता को स्पष्ट करता, आप इस चीज़ को समझिएगा। बहुत से ऐसे देश हैं, जैसे पाकिस्तान का ही एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, जहाँ पर हिंदू मंदिरों को या बौद्ध जो स्थल है उसको तबाह कर दिया गया, तोड़ दिया गया, इस निंदा के संदर्भ में देते हुए। तो ऐसे अनेक घटनाएँ देखने को मिला वहाँ पर। पर आ, जो यूएई है, भारत की संस्कृति को बढ़ावा दें, क्योंकि हमारा हित अलग-अलग नहीं होकर एक ही हित है। हमारा सबसे बड़ा जो प्रवासी लोग रहते हैं वहाँ भी जाते हैं, जो एक बहुत बड़े समूह के रूप में हमारा आर्थिक और राजनीतिक साझा एक नीति है। तो इसके संदर्भ में बढ़ावा देने के लिए हिंदू मंदिरों को वहाँ पर स्थापित, क्योंकि वहाँ बहुत से हिंदू लगते हैं, तो उनको तीर्थ स्थान, तीर्थ स्थल, पूजा स्थल के रूप में विकसित किया गया। देखिए 2020 में ही आधारशिला इसकी रखी गई थी और दो वर्ष में एक भव्य मंदिर बनाया गया है। केवल मंदिर बनना ही इस चीज़ को, बहुत से लोग इस ये भी बोलेंगे इसके विरोध में, यह इस्लाम विरोध है। देखिए इस्लाम विरोध कुछ नहीं होता है, आप ये कॉन्सेप्ट को मानिए। जो इस्लाम की, जो इस्लाम धर्म का जिसने भी, जिस व्यक्ति विशेष या जिस कॉन्सेप्ट पर यह डेवलप हुआ है, उसने कभी भी किसी दूसरे धर्म के विरुद्ध जाके काम नहीं किया है। पर जब इसके अनुसरणकर्ता में सर्वोच्चता की स्थिति कायम होती गई तो इस्लामवाद का भी परिभाषीकरण होता गया और बाद के समय में जिहाद जैसे कॉन्सेप्ट को डेवलप कर दिया गया और इस प्रकार की प्रवृत्ति इस्लामिक देशों में अमान्य हो गई। तो मैं यही समझता हूँ, जो मूल इस्लाम है वो कभी भी इस प्रकार के चीज़ों को रोकता नहीं है, न कभी रोकेगा। आज के जो लोग हैं जो कट्टर इस्लामवाद को मानते हैं, उनके गले की हड्डी ये ज़रूर बन सकती है। तो ये समझने की ज़रूरत है कि लोगों को आपस में जोड़ने का समय है। यदि दो व्यक्ति विशेष किसी विचारधारा के साथ जुड़ रहे हैं तो इसको जोड़ने की ज़रूरत है, न कि उसे विखंडित करने की ज़रूरत है। और विश्व ऐसे बहुत से मामलों में देखने को मिल रहा है कि जहाँ पर समस्याएँ उत्पन्न हो रही है। तो ये सब चीज़ें आप लोग समझने की ज़रूरत है। जब भी समय आएगा हम लोग इस पर विशेष चर्चा करेंगे। वो PT ओरिएंट है, कहाँ पर है ये आप लोग समझिएगा। हिंदू मंदिर आपको खोला गया है जेबेल अली में, याद रखिए दुबई के एक जेबल अली जगह है, वहाँ पर खोला गया। यूएई में आपको प्रश्न PT के तौर पर पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं देखिए, कश्मीर के मामले में एक जो अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद है के कार्यक्रम में कार्यकर्ता शुएब लोन के द्वारा कश्मीर में सीमा पार आतंकवाद का मुद्दा दमदारी से उठाया गया है। तो यहाँ पर जो बैठक हो रही है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, तो इसके बारे में पहले भी मैंने चर्चा किया हूँ मानवाधिकार परिषद के संदर्भ में, पर आप लोग इसे ज़रूर सर्च कर लीजिएगा। और यहाँ पर महिला उत्पीड़न के संदर्भ में बातें की गई है, तो आप लोग इसको केस स्टडी के तौर पर यूज़ कीजिएगा ताकि आने वाले एग्जाम में बेहतर तरीके से उभर कर सामने आए। एक न्यूज़ लास्ट में नीचे, उसके बाद आज का न्यूज़ समाप्त हो जाएगा। हालांकि बहुत लंबा हो गया, मुझे पता है, इक्कीस हो गया है, डेढ़ घंटे का लगभग, कोई बात नहीं, आपको चीज़ें देखिए। अंतरिक्ष के मामले में देखिए, सामांथा बनी पहली महिला यूरोपीय कमांडर। आपको जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी है, स्टेशन है, वहाँ पर आपको पहली महिला यूरोपीय कमांडर बनी है। यह आपको इटली की वायुसेना की आपको पायलट और इंजीनियर है, जो वर्तमान में नासा में आपको नासा के जो प्रोग्राम है आपको अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, वहाँ पर एक महिला यूरोपियन कमांडर के रूप में नियुक्त हुई है। और इससे पहले इन्होंने 2014 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन गई थी, जहां पर उन्होंने उन्नीस सौ, एक सौ उन्नीस, एक सौ निन्यानवे दिनों तक गुजारे थे, जो किसी महिला द्वारा अंतरिक्ष में गुजारा गया सबसे लंबा समय था। तो इनके साथ दो PT फैक्ट प्रश्न जुड़ते हैं, तो आप लोग इसे याद रखिएगा। पहली महिला कमांडर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कौन है? तो समानता, आपको समानता क्रिस्टोफ, क्रिस्टोफर रे, रेटी याद रखिएगा, रेटी, नहीं तो समानता भी याद रखिएगा, उसी से काम चल जाएगा। और सबसे अधिक अधिक समय तक रहने वाले अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो समानता है। और साथ में ये किस देश से? तो इटली से है। नहीं तो नाम सामांथा याद रखिए, भारत जैसे संदर्भ में लगता है कि सामांथा भारत की होंगी, पर ऐसा नहीं, वो इटली की हैं। चलिए आज का न्यूज़ इतना ही, कल फिर हम लोग आएंगे नए न्यूज़ के साथ। उस जा, जाने से पहले आप लोग जिन्होंने भी Dainik Jagran News Analysis की पॉइंट का जो पैकेज नहीं खरीदा है, जल्द ही खरीद लीजिए। इसका रेट जल्द ही बढ़ने वाला है, क्योंकि अभी जो शुरुआती में था उसमें ऑफर में आया हुआ है वन नाइन नाइन में, तो आप लोग ज़रूर इसे परचेज कर लीजिए ताकि आप लोग को आने वाले समय में दिक्कत ना हो। और की नोट्स जो दिया जा रहा है उसे बेहतर तरीके से समझिएगा, लिखिएगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।